हेलो बच्चों, नमस्कार, जय pw. सभी भावी डॉक्टर्स को मेरा सलाम। मैं सुनील कुमार यादव, आपका स्काई सर, एक बार दोबारा से हाजिर हूं आपके सामने Mind Map सीरीज में लेकर complete chapter that is biotechnology principles and processes. बच्चे आप लोगों को पता है ये चैप्टर जो है ये बहुत ही कंसेप्चुअल चैप्टर है और पूरा का पूरा चैप्टर समझने वाला चैप्टर है। मैंने कोशिश ये करी है कि इस चैप्टर के हर एक पोर्शन को थोड़ा या ज्यादा जैसे भी करे वो अपने रिवीजन सेशन में शामिल करूं और वो आपको दिखाई भी देगा। तो आप लोग लगातार Mind Map सीरीज से जुड़े हुए हैं, लगातार देख रहे हैं, खूब सारा प्यार दे रहे हैं, ये प्यार ऐसे ही देते रहें और आपके इतने सारे प्यार के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। एंड pw का भी बहुत बहुत आभार कि जो इतनी प्यारी सीरीज आप लोगों के लिए उन्होंने डिजाइन करी। ठीक है बच्चे, तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का session that is biotechnology principles and processes. सबसे पहले बात करते हैं सर, ये वर्ड आया अपने पास biotechnology, आप ये बताइए कि biotechnology जो है उसका मतलब क्या है। यार biotechnology के नाम में आया बायो, मतलब कुछ ना कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें बायो, बायो मतलब लाइफ, लाइफ का मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म और लिविंग ऑर्गेनिज्म। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी थी जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म या कंपोनेंट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म को यूज किया गया था ऐसे प्रोडक्ट बनाने के लिए जो कि ह्यूमन बीइंग के लिए यूजफुल है। तो जब भी पूछे biotechnology है क्या, तो मैं कह दूं कि जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म या उनके प्रोडक्ट को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म या उनके कंपोनेंट को यूज लिया जाता है ऐसे प्रोडक्ट बनाने के लिए जो कि ह्यूमन बीइंग के लिए यूजफुल है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, biotechnology. अब biotechnology के दो अलग अलग एराज थे, एक था ओल्ड और ट्रेडिशनल जो कि 1970 से पहले का टाइम पीरियड था, एक था अपने पास न्यू और मॉडर्न एरा जो कि प्रेजेंट वाला, दैट इज आफ्टर 1970 के बाद का। ये 1970 से पहले की कहानी, ये 1970 के बाद की कहानी। 1970 के से पहले की कहानी दैट इज ओल्ड और ट्रेडिशनल जो biotechnology थी उसमें क्या होता था बेटा, ओल्ड और ट्रेडिशनल बायो, biotechnology में अपन conventional method that is traditional method use करते थे। हम लिविंग ऑर्गेनिज्म जो थे उनकी नेचुरल एबिलिटीज, उनकी नेचुरल जो पावर थी उन्हीं का यूज करके ऐसे प्रोडक्ट बनाते थे जो ह्यूमन बीइंग के लिए यूजफुल है। सर जैसे जैसे हमने क्या काम किया, हमें पता था कि लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है उसमें यह एबिलिटी है कि वो दूध से दही बना सकता है, तो हमने उसकी इस नेचुरल पावर का यूज किया और उस नेचुरल पावर का यूज करके दूध से दही बना लिया। ये काम किसका था? ये था ओल्ड और मैं कहूं ट्रेडिशनल biotechnology का। लेकिन मॉडर्न biotechnology ऐसी नहीं है। मॉडर्न biotechnology जो थी वो बेस्ड है जेनेटिक इंजीनियरिंग पे। किस पे बेस्ड है? जेनेटिक इंजीनियरिंग पे। मतलब यहां पे किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की हम नेचुरल एबिलिटी को सीधा काम में नहीं ले रहे। तो पहले हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक मटेरियल के साथ कोई छेड़खानी कर रहे हैं, उसके जेनेटिक मटेरियल को मॉडिफाई कर रहे हैं। जब जेनेटिक मटेरियल मॉडिफाइड होगा तो उसमें कोई नई एबिलिटी डेवलप होगी कि नहीं होगी? बोलो हाँ कि ना। तो हमने कहा कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी थी, जेनेटिक इंजीनियरिंग वाला जो पोर्शन था, इस ये इसमें जब काम लिया गया तो ऐसी टेक्नोलॉजीज काम ली गई जिसके द्वारा पहले ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक मटेरियल को मॉडिफाइड किया गया और उसके बाद उस ऑर्गेनिज्म से ऐसे प्रोडक्ट बनाए गए जो कि ह्यूमन बीइंग के लिए यूजफुल है। जैसे अपन खूब सारी अलग-अलग तरह की एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, हम खूब सारी अलग-अलग तरह की वैक्सीन हमने बनाई है, ह्यूमन इंसुलिन वगैरह बनाया है, ग्रोथ हार्मोन बनाया है। ये सारे के सारे मॉडर्न biotechnology से बनाए गए प्रोडक्ट थे जो किस पे बेस्ड थे? जेनेटिक इंजीनियरिंग पे बेस्ड थे। अब सवाल उठता है, सर आप एक बात बताइए कि आपने बोला कि चैप्टर का नाम है biotechnology, biotechnology को आपने एक्सप्लेन किया, उसके बाद था principles and processes, तो आप बताइए what are the principles of biotechnology? बेटा biotechnology जो थी उसका मेन प्रिंसिपल था वो क्या था अपने पास? जेनेटिक इंजीनियरिंग। इस जेनेटिक इंजीनियरिंग में तीन चीजें इंक्लूडेड है। इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले R DNA that is recombinant DNA का फॉर्मेशन करते हैं, उसके बाद जीन ट्रांसफर ट्रांसफर करते हैं that is transformation करते हैं, एंड थर्ड वाला था उसमें जीन क्लोनिंग करते हैं। तीनों के तीनों किसके अंदर इंक्लूडेड है? जेनेटिक इंजीनियरिंग में इंक्लूडेड है। अरे हाँ कि ना। तो सबसे पहली बात थी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग में किया क्या गया। बेटा जेनेटिक इंजीनियरिंग में सबसे पहले हमने जेनेटिक मटेरियल को मॉडिफाइड किया, तो इसीलिए एनसीईआरटी लिखा कि this technique is used to alter the chemistry of genetic material, मतलब जेनेटिक मटेरियल को क्या कर दिया, मॉडिफाइड। फिर उस मॉडिफाइड जेनेटिक मटेरियल को हमने किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बॉडी में डाल दिया, जिसको अपन ने बोल दिया ट्रांसफॉर्मेशन, that is वो वाला पोर्शन होगा जीन ट्रांसफर। अरे जब किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बॉडी में, होस्ट की बॉडी में हमने modified genetic material that is rDNA को डाला तो उसका फिनोटाइप बदल जाएगा, कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर बदल जाएंगे, और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें मॉडिफाइड जेनेटिक मटेरियल है उन्हें बोलते हैं GMO, that is genetically modified organism. अब इन जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म को हम लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवाते हैं ताकि उस डिजायर्ड जीन की बहुत सारी कॉपीज तैयार की जा सके, या मैं कहूं कि डिजायर्ड प्रोडक्ट जो था वो बहुत ज्यादा अमाउंट में अमाउंट में प्रोड्यूस किया जा सके। तो जब भी पोले पूछे जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या किया, सबसे पहले जेनेटिक मैटर बदला, मतलब आरडीएनए बनाया, फिर उस आरडीएनए को होस्ट सेल के अंदर डाला, that is transformation किया। अब वो ऑर्गेनिज्म जिसमें मॉडिफाइड जेनेटिक मटेरियल है उसको बोलते हैं जीएमओ। यहां तक का काम कहां कर लिया हमने, जेनेटिक इंजीनियरिंग में। अब दूसरा था बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग। बेटा बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग में जो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म थे हम इनको मेंटेन करते हैं, that is maintenance of genetically modified organism. कैसे किया बच्चे, यहां पे हमने कल्चर मीडियम लिया। ये कल्चर मीडियम ऐसा था जिसमें न्यूट्रिएंट्स तो बहुत सारे थे, लेकिन ये एक स्टेराइल मीडियम था, मतलब पहले से इसमें कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं है।
हमने क्या काम किया, ये जो जीएमओ हमने बनाए थे इन जीएमओ को ट्रांसफर कर दिया किसमें, कल्चर मीडियम में। अरे कल्चर मीडियम में न्यूट्रिएंट्स क्या है, खूब सारे, तो ये जीएमओ बहुत तेजी से मल्टीप्लाई के मल्टीप्लाई करेंगे और इनके नंबर बहुत तेजी से बढ़ेंगे। तो हमने बोला इस ग्रोथ मीडियम में जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो थे उनकी ग्रोथ भी क्या हुई, लार्ज स्केल पे। अरे जितने ज्यादा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनेंगे, डिजायर्ड जीन की कॉपी भी तो उतनी ज्यादा बनेगी। बोलो बनेगी कि नहीं बनेगी? बिल्कुल बनेगी। अरे जितने ज्यादा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनेंगे, हमने बोला डिजायर्ड जीन की कॉपी भी उतनी ज्यादा बनेगी और उतने ही ज्यादा क्या बनेंगे, प्रोडक्ट। तो हमने बोला कि बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग में जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो था उनको मेंटेन किया ताकि वो लार्ज स्केल पे ग्रोथ कर सके और डिजायर्ड प्रोडक्ट हम लार्ज स्केल पे प्रोड्यूस कर सके। और इसी बेसिस पे हमने बहुत सारी एंटीबायोटिक्स, बहुत सारी वैक्सीन्स को लार्ज स्केल पे प्रोड्यूस किया। यही PRINCIPLES थे किसके, यही PRINCIPLES थे किसके, biotechnology के। चलूं मैं आगे, आगे देखते हैं। अगला बात था सर, अपने पास सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए किस साइंटिस्ट ने बनाया और किस ईयर में बनाया? बेटा अपने पास 1972 में दो साइंटिस्ट लोग, एक था स्टेनली कोहेन एंड दूसरा था हर्बर्ट बोयर, इन दोनों साइंटिस्ट लोगों ने सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया। कैसे बनाया बच्चे? इन्होंने क्या काम किया, एक सोर्स डीएनए जो था उससे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जीन बाहर निकाली। कौन सी जीन बाहर निकाली? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जीन बाहर निकाली। और इधर एक bacteria that is Salmonella typhimurium जो बैक्टीरिया था उस टाइफिमुरियम बैक्टीरिया से प्लाज्मिड बाहर निकाला। ये प्लाज्मिड बाहर निकाला, इस प्लाज्मिड को R E that is restriction endonuclease से कट किया। अरे जिस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से प्लाज्मिड को कट किया उसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से कट किया इस सोर्स डीएनए को। तो मैं कह दूं कि ये दोनों के दोनों रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज जो थे, चाहे ये वाला हो चाहे ये वाला, ये दोनों के दोनों क्या थे, सेम। तो हमने बोला सोर्स डीएनए को भी उसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज से कट किया जिस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज से साल्मोनेला टाइफिमुरियम के प्लाज्मिड को कट किया था। बोलो हाँ कि ना? जब कट किया तो यहां से तो antibiotic resistance gene I and यहां से ये मेरे पास प्लाज्मिड को कट कर दिया, और ये प्लाज्मिड ही तो है मेरे पास क्या, ये प्लाज्मिड ही तो है मेरे पास वेक्टर। हमने क्या काम किया, डीएनए लाइगेज के हेल्प से साल्मोनेला टाइफिमुरियम के प्लाज्मिड से इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जीन को जोड़ दिया। अरे जब इसको जोड़ दिया तो अपने पास फॉर्मेशन हुआ किसका, इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए का फॉर्मेशन हुआ। किसका फॉर्मेशन हुआ? इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए का। और इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को ही बोलते हैं काइमेरिक डीएनए। इसी को बोलते हैं बेटा अपन काइमेरिक डीएनए। जब भी बोले रिकॉम्बिनेंट डीएनए का दूसरा नाम काइमेरिक डीएनए। तो सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसने बनाया? कोहेन एंड बोयर ने बनाया। कब बनाया? 1972 में। कैसे बनाया? साल्मोनेला टाइफिमोरियम के प्लाज्मिड से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जीन को जोड़ के फिर बनाया। यह बात याद रखनी है। चलो मैं आगे, एक नया कंसेप्ट, बेहतरीन कंसेप्ट। बेटा ईयर 1963 में हमारे साइंटिस्ट लोगों ने ई कोलाई बैक्टीरिया से, ई कोलाई बैक्टीरिया से दो एंजाइम्स आइसोलेट किए।
एक एंजाइम था मिथाइलेज, जिसको बोलते हैं मिथाइलेटिंग एंजाइम, एंड दूसरा एंजाइम जो था उसको बोलते हैं कटिंग एंजाइम, उसको बोलते हैं कटिंग एंजाइम। साइंटिस्ट लोगों का ऐसा मानना था कि जब भी कोई bacteriophage virus E coli that is bacteria में इंफेक्शन करेगा तो ये कटिंग एंजाइम जो था ये उस वायरस के जेनेटिक मटेरियल को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट डालेगा। अरे जब छोटे-छोटे टुकड़ों में काट डालेगा इसका मतलब कि वायरस के जेनेटिक मटेरियल का क्या कर देगा, डाइजेशन, जिससे वो वायरस बैक्टीरिया के अंदर कोई भी डिजीज प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। बोलो हाँ कि ना? सवाल था सर कटिंग फैक्टर ने आपने बोला वायरस के जेनेटिक मटेरियल को काटा, अरे ये कटिंग फैक्टर तो प्रोटीन था, इसको बेचारे को क्या पता कि कौन सा वायरस का डीएनए और कौन सा बैक्टीरिया का डीएनए। अरे ये उस बैक्टीरिया के डीएनए को भी तो काट सकता था जिसकी बॉडी में बन रहा था, बिल्कुल काट सकता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि बैक्टीरिया बहुत समझदार था। बैक्टीरिया ने क्या काम किया, इस मिथाइलेज एंजाइम की सहायता से अपने डीएनए पे कौन सा ग्रुप ऐड कर लिया, मिथाइल ग्रुप ऐड कर लिया। मतलब मिथाइलेज एंजाइम क्या काम करता है, बैक्टीरिया और होस्ट सेल के जेनेटिक मटेरियल से मिथाइल ग्रुप को ऐड कर देता है। अरे जब बैक्टीरिया ने खुद के डीएनए से मिथाइल ग्रुप ऐड कर लिया तो अब ये कटिंग फैक्टर जो है, ये कटिंग फैक्टर कभी भी बैक्टीरिया के डीएनए से जुड़ नहीं पाएगा, और जब बैक्टीरिया के डीएनए से जुड़ नहीं पाएगा तो कभी भी बैक्टीरिया के डीएनए का डाइजेशन नहीं करेगा, उसे नहीं काटेगा। इसीलिए कटिंग फैक्टर किस पे काम करता है, वायरस के डीएनए पे ही काम करता है, that is virus के डीएनए को ही काटता है। अरे हाँ कि ना? तो इसका मतलब तो ये हुआ मेरे दोस्त कि ये मिथाइलेटिंग फैक्टर जो है ये तो बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल का मिथाइलेशन करके इसे कटिंग फैक्टर से बचाने का काम करता है, एंड दूसरा ये कटिंग फैक्टर है ये वायरस के डीएनए को काट करके या डाइजेशन करके बैक्टीरिया में वायरस के इंफेक्शन को रोकने का काम करता है, बिल्कुल यही काम करता है। और आजकल इस कटिंग फैक्टर को ही हम बोलते हैं, यस बेटा, ये कटिंग फैक्टर जो है इसी को बोलते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। जब भी पूछे बताओ रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज किसे बोला जाता है, इस कटिंग फैक्टर को ही आजकल हम बोलते हैं रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, जो किसी भी डीएनए के इनर फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को तोड़ता है एक स्पेसिफिक साइट से, और उस स्पेसिफिक साइट को ही हम बोलते हैं रेस्ट्रिक्शन साइट। क्या बोलते हैं? Restriction site. चलूं मैं आगे, यहां तक की बात क्लियर हुई। अब सवाल था सर आपने यहां एक टर्म इंट्रोड्यूस किया that is restriction endonuclease, आप ये बताओ ना ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, क्या आप इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं, वन बाय वन करके बात करते हैं। सबसे पहले डिस्कवर्ड किया गया रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज है वो मेरे पास है हिंड सेकंड।
सबसे पहले डिस्कवर किया गया कौन सा है? हिंड सेकंड। जब भी पूछे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम बनते किसमें? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम केवल और केवल बैक्टीरिया की बॉडी में बनते हैं। किसकी बॉडी में बनते हैं? बैक्टीरिया की बॉडी में। यूकैरियोट ऑर्गेनिज्म की बॉडी में कभी भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम नहीं बनते। और अब तक हमारे साइंटिस्ट लोग 230 से भी अधिक बैक्टीरिया से, 230 से भी अधिक स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया से 900 से भी ज्यादा रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम को आइसोलेट कर चुके हैं, आइसोलेट कर चुके हैं। तो जब भी पूछे अब तक कितने रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस आइसोलेट किए गए, आप कहोगे मोर देन 900। कितने बैक्टीरिया से? तो आप कहोगे more than 230 strains of bacteria से। सवाल था रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या काम करते हैं? अरे अभी तो बताया कि जब वायरस बैक्टीरिया में इंफेक्शन करने की कोशिश करता है तो वायरस के डीएनए का डाइजेशन कर देते हैं, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं ताकि वो बैक्टीरिया में इंफेक्शन नहीं कर पाए। तो मैं कह दूं कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज बैक्टीरिया को बैक्टीरियोफेज और वायरस के इंफेक्शन से बचाते हैं। इसीलिए हमने बोला कि ये किसका पार्ट है? हमने बोला ये बैक्टीरिया की डिफेंस मैकेनिज्म का पार्ट है। सवाल था सर क्या हमारी बॉडी में रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज बनते हैं? ना, कभी भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज जो थे वो यूकैरियोटिक सेल में सिंथेसाइज नहीं होते, वो केवल किस में होते हैं? प्रोकैरियोटिक सेल में। बोलो हाँ कि ना। अब कितने अपने पास है? मोर देन 900 है। अब हर एक रेस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस जो है वो डीएनए को अलग अलग साइड से काटता है। मतलब अगर मेरे पास 900 के आसपास रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस है तो 900 रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की सबकी अपनी अलग अलग साइट होगी। 900 एंजाइम तो उनकी साइट भी क्या होगी? अलग अलग होगी, दैट इज 900 साइट्स होगी। बोलो हाँ कि ना। तो जब भी पूछे कि कोई रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जिस स्पेसिफिक साइट से डीएनए को काटता है उस साइट को क्या बोलते हैं? अरे उस साइट को, उस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की रेस्ट्रिक्शन साइट और रिकॉग्निशन साइट बोलते हैं। कौन सी साइट बोलते हैं? रेस्ट्रिक्शन साइट और रिकॉग्निशन साइट बोलते हैं। और आपको बता दूं कि रेस्ट्रिक्शन साइट जो होती है इसमें 4 टू 8 बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं। तो सीधी सी बात है, रेस्ट्रिक्शन साइट कितने बेस पेयर से बनती है? 4 टू 8 बेस पेयर से बनती है। और उन बेस पेयर का सीक्वेंस होता है पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। सवाल था सर क्या आप बताओगे कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस का क्या मतलब है? भाई बिल्कुल बताएंगे, बड़े ध्यान से देखिएगा। आपके सामने ये एक सीक्वेंस लिखा हुआ है। अगर आप 5 प्राइम टू 3 प्राइम देखते हैं तो जी ए ए टी टी सी है कि नहीं है? दूसरे स्ट्रैंड को देखिएगा 5 प्राइम टू 3 प्राइम तो जी ए ए टी टी सी। तो आप ये देख रहे हैं कि ये एक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है जो चाहे इस डायरेक्शन से जाके देख लो तब भी सेम है, चाहे नीचे वाले स्ट्रेन में 5 टू 3 प्राइम जाके देख लो तब भी सेम है। तो मैं ये कह दूं कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस वो था जो कि बोथ एंड से सेम सीक्वेंस आ रहा हो, दैट इज उल्टा सीधा एक समान। इसी सीक्वेंस को क्या बोलते हैं? Palindromic sequence. अब कोई भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम रहे उसकी रेस्ट्रिक्शन साइट और रिकॉग्निशन साइट पे ऑलवेज कैसा सीक्वेंस होगा? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होगा।
और ये four to eight base pair का सीक्वेंस होगा। सवाल था सर अगर हमें किसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम का नोमेनक्लेचर करना हो तो हम कैसे करेंगे? बेटा अगर किसी भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज का नोमेनक्लेचर आप देखोगे तो उस नोमेनक्लेचर में अपने पास अबाउट थ्री टू फोर तो होते हैं लेटर्स प्लस एक रोमन नंबर होता है। किसी भी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज का जब नाम देखेंगे तो उसमें थ्री टू फोर तो होते हैं लेटर्स एंड एक होता है रोमन नंबर। फॉर एग्जांपल अपने पास ई को आर फर्स्ट, ई को आर फर्स्ट को हमने देखा, इसमें फर्स्ट लेटर जो कैपिटल लेटर है वो रिप्रेजेंट करता है नेम ऑफ जीनस, दो जो स्मॉल लेटर है वो रिप्रेजेंट कर रहा है नेम ऑफ स्पीसीज, ये आर जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया। और इको आर फर्स्ट को जिस बैक्टीरिया इकोलाई बैक्टीरिया से लिया गया था उसका स्ट्रेन था आर वाई थर्टीन। और ये फर्स्ट जो लिखा हुआ है, ये फर्स्ट जो है ये अपने पास रिप्रेजेंट कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, वो कर रहा है ऑर्डर ऑफ आइसोलेशन कि कितने नंबर पे इस एंजाइम को आइसोलेट किया गया। तो नंबर क्या था? फर्स्ट। इसका मतलब इको आर फर्स्ट वो फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम था, या मैं कहूं वो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज था जिसको सबसे पहले ई कोलाई आर वाई थर्टीन की बॉडी से बाहर निकाला गया था। तो ये बात आपको याद रखनी है, एनसीईआरटी माता ने भी दे रखी है। चलूं मैं आगे, आगे बढ़ते हैं। सवाल था सर आपने बोला था कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम जो है वो किसी भी डीएनए को एक स्पेसिफिक सीक्वेंस से काटते हैं और वो जो स्पेसिफिक सीक्वेंस है वो उनकी रेस्ट्रिक्शन साइट है जिस पर पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस प्रेजेंट होता है। अलग अलग रेस्ट्रिक्शन न्यूक्लियेज की साइट भी क्या होगी? अलग अलग। यहां पे आपको देखिए कि अगर किसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज को देखें तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम जब डीएनए को कट लगाते हैं तो वो कट दो टाइप से लगा सकते हैं। एक कट लगाते हैं ओब्लिक कट, दैट इज तिरछा कट, एक लगाते हैं स्ट्रेट कट, दैट इज सीधा कट। सबसे पहले हम बात करते हैं ओब्लिक कट के बारे में। मान लीजिए हमारे पास ये एक रिकॉग्निशन साइट है, ये रिकॉग्निशन साइट है किसकी है? इको आर फर्स्ट की है। बेटा इको आर फर्स्ट जब भी डीएनए पे कट लगाएगा सबसे पहले वो एंटायर लेंथ ऑफ डीएनए का इंस्पेक्शन करेगा, वहां पे वो अपनी रिकॉग्निशन साइट को ढूंढेगा, ढूंढने के बाद जहां जहां पे रिकॉग्निशन साइट मिलेगी वहां वहां पे जाके इको आर फर्स्ट जुड़ जाएगा और जुड़ के अब वो इस रिकॉग्निशन साइट वाली जगह से डीएनए को क्या करेगा? कट करेगा। ध्यान रखना जब भी इको आर फर्स्ट कट करेगा वो अपनी रिकॉग्निशन साइट में हमेशा इस जी एंड ए के बीच के फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ेगा। अरे जब इस फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को तोड़ेगा तो मैंने बोला ये कट कुछ ऐसा लग गया कि नहीं लग गया? जब कट लगा ऐसे तो इस डीएनए के पीस बन गए, एक ये वाला और एक ये वाला। अब दोनों एंड को देखिएगा, इन दोनों एंड पे ये आपको अनपेयर्ड बेस पेयर दिखाई दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? यस, ये अनपेयर्ड बेस पेयर दिखाई दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? तो ध्यान रखना जब कोई रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज डीएनए को रिकॉग्निशन साइट के बीच से थोड़ा हटके, बीच से थोड़ा सा हटके कट करे, दैट इज तिरछा कट लगाएगा, तो हमेशा एंड पर डीएनए के फ्रेगमेंट के एंड पर अनपेयर्ड बेस पेयर प्रेजेंट होंगे और ऐसे एंड को बोलते हैं स्टिकी एंड। कैसा एंड बोलते हैं? Sticky end. ध्यान रखना, स्टिकी एंड पर हमेशा अनपेयर्ड बेस पेयर प्रेजेंट होंगे और ये स्टिकी एंड ही रिकॉम्बिनेंट डीएनए के फॉर्मेशन के लिए जरूरी है। मतलब जेनेटिक इंजीनियरिंग और रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में कौन से एंड होने चाहिए डीएनए पे? अगर कोई दूसरा डीएनए जोड़ना है तो उसके पास स्टिकी एंड होने चाहिए, तभी रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन सकता है, अदरवाइज रिकॉम्बिनेंट डीएनए नहीं बन पाएगा। दूसरा तरीका था मेरे पास, ये जो मेरे पास रेस्ट्रिक्शन साइट है वो S M A first restriction endonuclease की है। बेटा एस एम ए फर्स्ट भी एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज ही है, ये भी इसी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस और इसी रिकॉग्निशन साइट को आइडेंटिफाई करेगा, यहां पे जुड़ेगा एंड फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को तोड़ेगा। लेकिन ये जब भी फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड तोड़ता है तो अपनी रिकॉग्निशन साइट के बिल्कुल बीच से तोड़ता है। मतलब बिल्कुल बीच का मतलब ये जी एंड सी के बीच का बॉन्ड तोड़ दिया, इधर जी एंड सी के बीच का बॉन्ड तोड़ दिया। अरे जब ये बिल्कुल बीच का बॉन्ड तोड़ा तो बताओ ये कट सीधा कट था कि ना, और जब भी सीधा कट होगा तो डीएनए के बनने वाले फ्रेगमेंट ऐसे बनेंगे। आप यहां पे देख रहे थे कि दो फ्रेगमेंट बने, उनके दोनों एंड्स पर अनपेयर्ड बेस पेयर प्रेजेंट थे और ऐसे एंड को हमने क्या बोला था? Sticky end. लेकिन यहां पे दो फ्रेगमेंट बने, इन दोनों फ्रेगमेंट के एंड को ध्यान से देखिएगा, यहां केवल और केवल पेयर्ड बेस प्रेजेंट है और जहां पे केवल पेयर्ड बेस प्रेजेंट होते हैं ऐसे एंड को बोलते हैं ब्लंट एंड। तो कहने का मतलब रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो था वो जब भी कट लगाएगा या तो स्टिकी एंड्स बनेंगे या फिर ब्लंट एंड बनेंगे, लेकिन रिकॉम्बिनेंट डीएनए के फॉर्मेशन के लिए हमें कैसे एंड चाहिए? स्टिकी एंड चाहिए। चलूं मैं आगे? हाँ जी चले तो देखिएगा अगली बात थी sir tools of biotechnology. Biotechnology के कौन कौन से टूल्स हैं? सबसे पहले अपने पास है एंजाइम्स। बेटा biotechnology में कई तरह के एंजाइम्स काम आते हैं, like lytic, that is lytic enzyme, cleaving और restriction enzyme, joining enzyme like ligase, synthesising enzymes, ये दैट इज डीएनए पॉलीमरेज। तो ये एंजाइम्स थे जो कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में यूज आए। उसके बाद वेक्टर और व्हीकल डीएनए यूज लिया जाता है। वेक्टर और व्हीकल डीएनए वो होता है जिसके साथ हम डिजायर्ड जीन को, डीएनए को और जीन को जोड़ के होस्ट सेल में भेजते हैं, होस्ट सेल में भेजते हैं, उस डीएनए को बोलते हैं व्हीकल और वेक्टर डीएनए। चलो मैं आगे नेक्स्ट, तीसरी यहां पे चाहिए डिजायर्ड जीन। बेटा डिजायर्ड जीन वो डीएनए का फ्रेगमेंट था जिसके पास हमारा वो करेक्टर था जो कि हमें रिक्वायर्ड था। अरे हाँ कि ना, तो इस अपने पास डिजायर्ड जीन को ही अपन बोलते हैं जीन ऑफ इंटरेस्ट।
जिसके पास वो करेक्टर था जिसकी हमें जरूरत थी, जिसकी हमें जरूरत थी। नेक्स्ट, होस्ट सेल। बेटा होस्ट सेल मेरे पास वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म था या वो ऑर्गेनिज्म था जिसमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए को ट्रांसफर किया जाता है ताकि हम उसकी बहुत सारी कॉपी तैयार कर लें, तो उसको अपन बोलते हैं होस्ट सेल या होस्ट ऑर्गेनिज्म। अब अपन बात शुरू करते हैं वो एंजाइम्स के बारे में। तो सीधी सीधी बात थी जिनमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज रख रहा था। मैं बात शुरू करता हूं वो वेक्टर और व्हीकल डीएनए से करता हूं, यही इंपॉर्टेंट बात है। सुनिएगा, जब भी पूछे वेक्टर क्या था, मैंने क्या बताया वेक्टर क्या था? मैंने बोला था वेक्टर वो कैरियर डीएनए और व्हीकल डीएनए था जिसके साथ जोड़कर हम जीन ऑफ इंटरेस्ट को होस्ट सेल में क्या कर रहे थे, ट्रांसफर। इसीलिए हमने क्या लिखा कि वेक्टर्स आर द कैरियर्स और vehicles DNA that transferred desired gene, desired gene into the host cell, जो होस्ट सेल में क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं। अब सवाल था सर अगर एक अच्छे वेक्टर को देखें तो अच्छे वेक्टर के क्या करेक्टर होना चाहिए? बेटा एक अच्छा वेक्टर का साइज हमेशा क्या होना चाहिए, छोटा। सवाल था साइज छोटा होगा तो क्या होगा? अरे वेक्टर का साइज अगर छोटा होगा तो हम उसे इजीली हैंडल कर सकते हैं, साइज छोटा होगा तो उसे इजीली हैंडल कर सकते हैं, बस यही फायदा होगा। दूसरी चीज, कोई भी वेक्टर रहे उसके पास origin of replication that is ORI site होनी चाहिए। ओआरआई क्या होनी चाहिए, साइट होनी चाहिए। तो सबसे पहली बात तो ये थी सर ये ओआरआई साइट क्या काम करती है? बेटा ये ओआरआई साइट ही साइट ही रिप्लिकेशन करवाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है। क्या करवाने के लिए रेस्पॉन्सिबल है? रिप्लिकेशन। अगर किसी वेक्टर में ओआरआई साइट नहीं होगी तो कभी भी रिप्लिकेशन नहीं हो सकता। तो रिप्लिकेशन ऑफ प्लाज्मिड करवाने के लिए अगर हम वेक्टर की जगह प्लाज्मिड काम में ले रहे हैं तो उस प्लाज्मिड का रिप्लिकेशन करवाने के लिए हमें क्या चाहिए, उसमें ओआरआई साइट चाहिए। चलो मैं आगे, चलो मैं आगे। सवाल था सर ओआरआई साइट किसके लिए जरूरी थी? रिप्लिकेशन के लिए जरूरी थी। अब इस ओआरआई साइट का क्या रोल था? बेटा ध्यान रखना, कभी भी जब हमें डिजायर्ड जीन को या डिजायर्ड डीएनए फ्रेगमेंट को जोड़ना होता है तो डिजायर्ड जीन और डिजायर्ड डीएनए फ्रेगमेंट को हम ओआरआई साइट के साथ जोड़ते हैं। किसके साथ जोड़ते हैं? ओआरआई साइट के साथ। चाहे तो ओआरआई साइट से बिल्कुल चिपका के जोड़ दो, चाहे ओआरआई साइट से कुछ दूरी पे जोड़ दो, हमें ओआरआई साइट के साथ जोड़ना है। ध्यान रखना ओआरआई साइट के अंदर नहीं जोड़ना। अगर कभी भी जीन ऑफ इंटरेस्ट को आपने ओआरआई साइट के अंदर जोड़ दिया तो उस डीएनए का कभी भी रिप्लिकेशन नहीं होगा। रिप्लिकेशन केवल तब होगा या तो या, या तो आप ओआरआई साइट से चिपका के जोड़ दो या थोड़ी दूरी पे जोड़ दो। मतलब ओआरआई साइट के साथ लिंक करना है, ओआरआई साइट में लिंक नहीं करना। पहली बात। दूसरी बड़ी बात, अगर वेक्टर के पास ओआरआई साइट नहीं होगी और आपने वहां पे वहां पे अपने डिजायर्ड जीन को जोड़ दिया तो कभी भी उसका रिप्लिकेशन नहीं होगा। तो रिप्लिकेशन करवाने के लिए ओआरआई साइट होनी जरूरी है और डिजायर्ड जीन को हमेशा ओआरआई साइट के साथ लिंक करना है, ओआरआई साइट में लिंक नहीं करना है। बोलो हां कि ना?
अब अगला सवाल था, सर ये ओआरआई जो था आपने बोला कि यही था जो रिप्लिकेशन को शुरू करवाने के लिए, इनिशिएट करवाने के लिए जरूरी था। इस ओआरआई का क्या काम है? बेटा इस ओआरआई के तीन बड़े बेहतरीन काम है। सबसे पहले सबसे पहले हमने बोला होस्ट सेल में, होस्ट सेल में जा जब हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डाल दिया तो ये ओआरआई जो था ये प्लाज्मिड की कॉपी करवाने का काम करता है। अरे हाँ कि ना? तो जब भी कहे कि होस्ट सेल में प्लाज्मिड की कॉपी जो थी उस कॉपी नंबर को इंक्रीज करवाने का काम कौन करता है? आप करोगे ओआरआई करता है। अरे जब प्लाज्मिड की कॉपी बढ़ी, दैट इज प्लाज्मिड की संख्या होस्ट सेल में लगातार बढ़ने लगी, तो जितने प्लाज्मिड बनेंगे बताओ उतने अपने पास डिजायर्ड जीन की कॉपी भी बनेगी कि नहीं बनेगी? तो मैं ये कह दूं कि ओआरआई जो है वो होस्ट सेल में कॉपी नंबर ऑफ प्लाज्मिड को क्या करता है? इंक्रीज करने का काम करता है। पहली बात, copy number of desired gene को भी क्या करता है? इंक्रीज करता है। Copy number of desired gene को भी इंक्रीज किया, कॉपी नंबर ऑफ प्लाज्मिड को भी क्या किया? इंक्रीज किया। बोलो हाँ कि ना? और तीसरी और बहुत महत्वपूर्ण बात बेटा, बैक्टीरिया की जो सेल थी उस हर एक सेल की कैपेसिटी अलग अलग होती है। सर किस मैनर में? कोई बैक्टीरिया तो ऐसा होता है जो केवल ए, दो प्लाज्मिड रख सकता है, कोई बैक्टीरिया ऐसा हो सकता है जो पांच प्लाज्मिड रख सकता है, कोई बैक्टीरिया ऐसा हो सकता है जो पचास रख सकता है, कोई बैक्टीरिया ऐसा हो सकता है जो सौ रख सकता है। बोलो हाँ कि ना? तो हर एक बैक्टीरिया की प्लाज्मिड रखने की जो एबिलिटी होती है वो होती है अलग अलग। तो कहने का मतलब कि कोई बैक्टीरिया कितने मैक्सिमम प्लाज्मिड रख सकता है, उसके बाद आगे और ज्यादा रिप्लिकेशन नहीं होना चाहिए। तो कहने का मतलब कि बैक्टीरियल सेल में, बैक्टीरियल सेल में कॉपी नंबर ऑफ प्लाज्मिड को कंट्रोल करने का काम, कि अगर कोई पांच रख सकता है तो केवल पांच ही कॉपी बनवाएगा, अगर कोई पचास रख सकता है तो केवल पचास तक ही कॉपी बनवाएगा। वो कौन कंट्रोल करता है? वो भी अपने पास ओआरआई कंट्रोल करता है। तो ओआरआई के तीन काम, पहला copy, copy number of desired gene in host cell क्या करता है? इंक्रीज करता है। दूसरा number of copies of plasmid in host cell वो क्या करता है? इंक्रीज करता है। एंड तीसरा एंड सबसे last, control copy number of plasmid into the host cell, कि होस्ट सेल में कितनी कॉपी तक बनवानी है उसको कंट्रोल भी कौन करेगा? ओआरआई। जितनी बनवानी होगी उतनी जो ही बनेगी, उसके बाद आगे बनना बंद कर देगा। कौन कर देगा? ओआरआई। ये किया था वेक्टर का दूसरा कैरेक्टरिस्टिक फीचर था। तीसरा, तीसरा अपने पास था कि वेक्टर के पास होना चाहिए सेलेक्टेबल मार्कर। वेक्टर के पास क्या होना चाहिए? सेलेक्टेबल मार्कर। सवाल था सर सेलेक्टेबल मार्कर होता क्या है? बेटा आपने जब biotechnology पढ़ी होगी तो आपने पढ़ा होगा कि जब हम होस्ट में जीन ट्रांसफर कर देते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन कर देते हैं, और ट्रांसफॉर्मेशन करके जब कल्चर मीडियम में ग्रोथ करवाते हैं तो कल्चर मीडियम में हमें तीन टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलते हैं।
एक तो वो जिसमें प्लाज्मिड गया ही नहीं, उसको बोलते हैं anti, that is non transformant. Anti मतलब नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। एक वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसमें प्लाज्मिड तो गया लेकिन इस प्लाज्मिड में हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट और डिजायर्ड जीन नहीं है, मतलब ये नॉन रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है। तो दूसरा वो जिसमें प्लाज्मिड तो गया, प्लाज्मिड गया तो ट्रांसफॉर्मेशन तो हुआ, तो वो टी फॉर ट्रांसफॉर्मेंट तो है, लेकिन कैसा प्लाज्मिड गया, नॉन रिकॉम्बिनेंट, तो इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट। दूसरे वाला। तीसरा वो था जिसके अंदर प्लाज्मिड तो गया और प्लाज्मिड भी कौन सा गया, रिकॉम्बिनेंट वाला गया, तो ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट टीआर। तो एग्जैक्टली में हमारे काम का माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा, भाई काम का माइक्रो ऑर्गेनिज्म तो वो जिसके पास वो प्लाज्मिड है जिससे हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट जुड़ी हुई है, हमारी डिजायर्ड जीन जुड़ी हुई है, और डिजायर्ड जीन तो इससे जुड़ी हुई है, हाँ कि ना। तो हुआ ये कि इन तीन अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म में से हम कैसे फाइंड आउट करें कि हमारे वाला माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा है जिसके पास हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट प्रेजेंट है, तो उसी को फाइंड आउट करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती किसकी, सेलेक्टेबल मार्कर की। इसीलिए लिखा this gene is required for selection of transformant with recombinant cell. Selectable marker gene किस चीज में काम में आती है, सेलेक्टेबल मार्क, जो मार्कर जीन है वो ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट के सिलेक्शन में काम में आती है, उसे सेलेक्ट करने में, उसे ढूँढने में काम में आती है। और सेलेक्टेबल मार्कर जीन में हम दो तरह की जीन को जनरली काम में लेते हैं, ले लेते हैं कई बार एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स को काम में ले लेते हैं या लैक जेड जीन को काम में ले लेते हैं। इन दोनों को काम में लेते हैं एज ए सेलेक्टेबल मार्कर। चौथा एंड अंतिम कैरेक्टरिस्टिक फीचर, क्लोनिंग और रेस्ट्रिक्शन साइट। सवाल था सर क्लोनिंग और रेस्ट्रिक्शन साइट है क्या? बेटा क्लोनिंग और रेस्ट्रिक्शन साइट वेक्टर में प्रेजेंट वो साइट है जहाँ पे डिजायर्ड जीन को जोड़ा जाता है, जहाँ पे डिजायर्ड जीन को जोड़ा जाता है। जैसे यहाँ पे देखिएगा, जैसे यहाँ पे देखिएगा, ये मेरे पास कोई वेक्टर है, हमने बोला इस वेक्टर में ये मेरे पास इको आर फर्स्ट की साइट है। एग्जैक्टली ये इको आर फर्स्ट की साइट इसमें भी है और ये मेरे पास जो सोर्स डीएनए है, इस सोर्स डीएनए में भी तो इको आर फर्स्ट की साइट है। बोलो हाँ कि ना। मैंने सोर्स डीएनए को जब इको आर फर्स्ट से काटा तो मेरे पास डिजायर्ड जीन आ गई कि नहीं आ गई। अब इस डिजायर्ड जीन को मैं कहां जोड़ सकता हूं वेक्टर में? वेक्टर में वहां जोड़ सकता हूं जहां पर इको आर फर्स्ट की साइट है। बोलो हाँ कि ना। इको आर फर्स्ट की साइट मतलब रेस्ट्रिक्शन साइट। तो मैं ये कह दूं कि क्लोनिंग साइट जो है वो एग्जैक्टली में किसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की रेस्ट्रिक्शन साइट ही होती है जहाँ पर डिजायर्ड जीन को जोड़ा जाता है, जहाँ पर डिजायर्ड जीन को इंसर्ट किया जाता है। अरे इसको इको आर फर्स्ट से काटा, इसको इको आर फर्स्ट से काटा, दोनों को हमेशा सेम आर ई से काटते हैं ताकि कॉम्प्लीमेंट्री स्टिकी एंड बन सके। ये आया और ये आया, अब इन दोनों सेगमेंट को जोड़ दिया तो मेरे पास क्या आ गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए आ गया।
बोलो हाँ कि ना? तो कहना मैं ये चाह रहा था कि जब भी पूछे कि बताओ क्लोनिंग साइट क्या होती है, तो मैं कह दूं क्लोनिंग साइट वेक्टर में प्रेजेंट वो साइट थी जहां पे डिजायर्ड जीन को जोड़ा जाता है, या मैं कह दूं कि क्लोनिंग साइट एग्जैक्टली में रिकॉग्निशन साइट ही होती है जहां से कट करके डिजायर्ड जीन को जोड़ा जाता है। अब सवाल था सर एक वेक्टर को देखें, मतलब हमने ये वाली लाइन कर ली, site of vector where desired gene is to be inserted. अब सवाल था कि सर एक अच्छे वेक्टर को देखें तो अच्छे वेक्टर में रिकॉग्निशन साइट और क्लोनिंग साइट कितनी होनी चाहिए? बेटा एक अच्छा वेक्टर जो था उस अच्छे वेक्टर में more than one recognition site होनी चाहिए, लेकिन एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की केवल कितनी साइट होनी चाहिए? एक साइट होनी चाहिए। यही बात मैंने यहां पे लिखी कि good vector should have restriction sites for many restriction enzymes but only but only one restriction site for each enzyme. इसके पास रेस्ट्रिक्शन साइट तो कई सारी होनी चाहिए, लेकिन एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की केवल एक साइट होनी चाहिए। सवाल था सर एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की एक से ज्यादा साइट होगी तो दिक्कत क्या आएगी? पहला क्वेश्चन। और दूसरा क्वेश्चन ये आया कि इसमें अलग अलग रेस्ट्रिक्शन न्यूक्लियस की कई सारी साइट होगी। अरे हाँ कि ना, कई सारी साइट है लेकिन सारी किसकी है? अलग अलग रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की है, तो उससे फायदा क्या होगा? बड़े ध्यान से देखिएगा, मैं डायग्राम में इस बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। हमने मान लिया ये मेरे पास कोई वेक्टर है, ये वेक्टर का ओआरआई, हमने बोला था वेक्टर के पास ओआरआई तो होना जरूरी है। ये एक ऐसा वेक्टर है जिसमें केवल एक ही रेस्ट्रिक्शन साइट है जो कि इको आर फर्स्ट की है। अरे हाँ कि ना, इसका मतलब, इसका मतलब कि इस वेक्टर से मैं केवल उसी डिजायर्ड जीन को जोड़ सकता हूं जो, जो किससे अलग की गई हो काट के, जो कि इको आर फर्स्ट से काट के अलग की गई हो, बाकी किसी भी जीन को नहीं जोड़ सकता। मतलब अगर मेरी डिजायर्ड जीन जो थी वो डिजायर्ड जीन ऐसी जगह पे है जहां पे इको आर फर्स्ट की साइट नहीं है, तो कभी भी उस जीन को मैं इस वेक्टर के साथ नहीं जोड़ पाऊंगा। अरे हाँ कि ना, तो ये तो था कि इसमें रेस्ट्रिक्शन साइट थी, एक के लिए थी, लेकिन दिक्कत ये थी कि केवल इसी रेस्ट्रिक्शन साइट से, इसी रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से काट के अगर डिजायर्ड जीन को अलग किया गया होगा तभी वो यहां पे जुड़ सकती है, बाकी नहीं जुड़ सकती। मतलब चॉइस केवल एक थी, that is eco R first से कटी हुई जो डिजायर्ड जीन थी वो ही जुड़ सकती है। दूसरी कंडीशन, हमने बोला ये मेरे पास दूसरा वेक्टर था, दूसरा वेक्टर था और इस वेक्टर में हमने बोला इको आर फर्स्ट की एक नहीं तीन साइड दिखाई दे रही है, एक साइड ये रही, एक साइड ये रही और एक साइड ये रही। अब यार इको आर फर्स्ट की तीन साइड है, मतलब जो ही मैं यहां इको आर फर्स्ट लगाऊंगा वो इको आर फर्स्ट यहां से भी काटेगा, इको आर फर्स्ट यहां से भी काटेगा और इको आर फर्स्ट यहां पे भी काटेगा। तो बताओ पूरे के पूरे वेक्टर के कितने टुकड़े हो गए? तीन टुकड़े हो गए। यार अब दिक्कत हो गई, तीन टुकड़ों में हमें ये ढूंढना पड़ेगा कि ओ आर आई किसके पास है, तब जाके हम हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट को जोड़ पाएंगे। अरे हाँ कि ना, बताओ ये काम जो था अगर एक जगह से काटते तो एक जगह से काट के तो जिस जगह से काटा वहां पे तुरंत के तुरंत डिजायर्ड जीन को फिट कर देते, लेकिन दिक्कत यहां थी कि यहां पे पहले तीन टुकड़ों में से ढूंढो कि ओ आर आई किसके पास है और उसके बाद हम डिजायर्ड जीन को तोड़ेंगे, जोड़ेंगे। तो बताओ मेरे पास पूरा का पूरा प्रोसेस जो था वो और मुश्किल हो गया कि नहीं हो गया, कॉम्प्लिकेटेड हो गया कि नहीं हो गया। तो ध्यान रखना जब वेक्टर में एक से ज्यादा रेस्ट्रिक्शन साइट होगी, एक ही रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की, तो उस वजह से वेक्टर जो था वो कई सारे छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा। मतलब वेक्टर का क्या हो जाएगा, डाइजेशन हो जाएगा, जिससे, जिससे जो हमारा प्रोसेस था वो प्रोसेस और ज्यादा क्या हो जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड। इसलिए हम इस तरह के वेक्टर का सिलेक्शन नहीं करते हैं। तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन में ये मेरे पास कोई वेक्टर है बेटा, इस वेक्टर के पास तीन साइट है। एक साइट तो ये जो साल फर्स्ट की साइट है, एक साइट ये जो इको आर फर्स्ट की साइट है, एक साइट ये जो बैम एच थ्री की साइट है। तीन साइट है लेकिन तीनों अलग-अलग की है कि नहीं है? अरे हाँ कि ना। मतलब अब ये वाला जब मैंने वेक्टर लिया तो मेरे पास तीन चॉइस आ गई। पहले वाले में चॉइस थी कि केवल मैं उसी जीन को जोड़ सकता हूं जो इको आर फर्स्ट से काट के, ए, काटी गई हो। अरे हाँ कि ना। जबकि यहां पे मेरे पास तीन चॉइस है, मैं चाहूं तो साल फर्स्ट से काट के अलग की हुई जीन को भी जोड़ सकता हूं, मैं चाहूं तो इको आर फर्स्ट से काट के अलग की गई जीन को भी जोड़ सकता हूं, और मैं चाहूं तो बैम एच फर्स्ट से काट के अलग की गई जीन को भी जोड़ सकता हूं। तो मैंने कहा कि ये तीसरे वाला वेक्टर जो था इसमें अपने पास चॉइसेज ज्यादा थी, इसीलिए हमने बोला यही मेरे पास होता है, यही मेरे पास है बेस्ट वेक्टर। तो जब भी हमने बोला सबसे अच्छा वेक्टर कौन था, जिसमें कई सारी रिकॉग्निशन और रेस्ट्रिक्शन साइट हो, लेकिन एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की केवल क्या हो, एक साइट। ये कहानी यहां से आई निकल के। चलूं क्या मैं आगे, यहां तक की बात क्लियर है? अब देखिए तो दोस्त अगली बात करते हैं। अगली बात थी सर एग्जांपल्स ऑफ वेक्टर। सबसे पहले हमने एग्जांपल लिया वेक्टर में, वो लिया P B R three two two का। मैं आपको बता दूं P B R three two two है, ये एक आर्टिफिशियल प्लाज्मिड है जिसका यूज बैक्टीरिया में जीन ट्रांसफर में करते हैं। इसको लैब में बनाया था दो साइंटिस्ट लोगों ने, बोलिवर एंड रोड्रिगेज ने। इन दोनों ने कहां बनाया था? लैब में बनाया था। ये अपने पास स्ट्रक्चर हमने आपके सामने दे दी, और ये किसकी स्ट्रक्चर है? ये मेरे पास P B R three two two की स्ट्रक्चर है। आप देख पा रहे होंगे इस P B R three two two को जब स्टडी कर रहे हैं तो इस पे टोटल मिला के आठ रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइट है, जैसे PVU second, PST first, PVU first, EcoR first, Clav first, Hind third, BAM first and SAL first. Total मिला के कितने रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइट है? हमने बोला टोटल मिला के आप काउंट करेंगे तो आठ अलग अलग रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइट है। यहां पे सेलेक्टेबल मार्कर कितने किए गए हैं? दो। एक सेलेक्टेबल मार्कर है, ये एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस जीन है एंड दूसरी टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन है। ध्यान रखना, जब भी पूछे बताओ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन पर कौन से रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइट है, तो दो टाइप की रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की साइट है। पहला तो बैमेच फर्स्ट एंड दूसरा साल फर्स्ट। इन दोनों की साइट किसकी रेजिस्टेंस की जीन पे है? टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन पे है। मतलब पीबीआर थ्री थ्री टू टू पे अगर साल फर्स्ट अप्लाई करूंगा तो वो डीएनए को इस जगह से काट देगा, वो इस प्लाज्मिड को इस जगह से काट देगा। अगर इस जगह से काट देगा तो फिर ये प्लाज्मिड वो प्रोटीन नहीं बना सकता जो कि टेट्रासाइक्लिन के अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है, वो प्रोटीन इसकी बॉडी में नहीं बनेगी। बोलो हाँ कि ना? लेकिन अगर पूछे, अगर पूछे कि मान लीजिए मैं पीबीआर थ्री टू टू जो था उस पीबीआर थ्री टू टू पे PST first restriction endonuclease apply करूं तो वो इसको इस जगह से काट देगा, that is ampicillin resistance वाली जीन से काटेगा। और जब भी यहां से काटेगा तो ध्यान रखना कि अब, अब अपने पास इस प्लाज्मिड में कभी भी वो प्रोटीन नहीं बन पाएगा जो, जो एम्पीसिलिन के अगेंस्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। तो ये बात याद रखना। बोलो हाँ कि ना? तो जब भी पूछे कि बताओ टेट्रासाइक्लिन वाली जगह से काट कर अगर डिजायर्ड जीन को यहां पे जोड़ दिया तो कौन सी जीन इनएक्टिव हुई, तो हम कहेंगे टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन इनएक्टिव हुई। क्यों? क्योंकि वहां पे हमने क्या कर दिया, डिजायर्ड जीन को इंसर्ट। इसी को कहते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन ऑफ जीन। इसी को बोलते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन ऑफ जीन, कि एक डिजायर्ड जीन को इंसर्ट करने की वजह से टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन क्या हो गई, इनएक्टिव। इसलिए बोलते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन ऑफ जीन। अगर कोई पूछे कि हमने पीएसटी फर्स्ट से पीबीआर थ्री टू टू को काट के डिजायर्ड जीन को इंसर्ट कर दिया तो किसका इनएक्टिवेशन हुआ, inactivation of ampicillin, ampicillin resistance gene, तो उसको बोलेंगे insertional inactivation of ampicillin resistance gene. बोलो यस कि नो? मेरी बात क्लियर है? उसके अलावा और भी वेक्टर है, और वेक्टर मेरे पास है पीयूसी एटीन, पीयूसी नाइनटीन। बच्चे मैं आपको बताता हूं एग्जैक्टली में ये पीयूसी एटीन एंड पीयूसी नाइनटीन ये भी अपने पास आर्टिफिशियल प्लाज्मिड है जिनको यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में बनाया था, और ये भी बैक्टीरिया में जीन ट्रांसफर करने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट अगला मेरे पास है TI plasmid and RI plasmid. TI plasmid को बोलते हैं tumour inducing plasmid and RI plasmid को बोलते हैं रूट इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। ध्यान रखना बेटा, ये दोनों के दोनों नेचुरल प्लाज्मिड है और इनका यूज करते हैं हम, वो यूज करते हैं डाइकोट प्लांट में जीन ट्रांसफर करने में। लेकिन होता यह है कि टीआई प्लाज्मिड जो होता है वो डाइकोट प्लांट में ट्यूमर प्रोड्यूस करने का काम करता है, जबकि आरआई प्लाज्मिड जो है ये डाइकोट प्लांट में हेयर रूट डिजीज प्रोड्यूस करने का काम करता है। मतलब अगर हमें इन प्लाज्मिड से कोई अच्छी जीन ट्रांसफर करनी है तो पहले इन प्लाज्मिड में से हार्मफुल जीन जो थी उसको बाहर निकालना पड़ेगा और उसकी जगह हेल्थी जीन और जीन ऑफ इंटरेस्ट को डालना पड़ेगा। तो मैंने बोला कि जब किसी प्लाज्मिड में से प्लाज्मिड में से हार्मफुल और पैथोजेनिक जीन को हम बाहर निकाल देते हैं या रिप्लेस कर देते हैं बाय हेल्दी जीन, तो ऐसे प्लाज्मिड को बोलते हैं डिसआर्म्ड प्लाज्मिड। डिसआर्म्ड प्लाज्मिड कि उसकी वो भुजाएं जो रोग पैदा कर रही थी हमने उनको काट डाला और काट के और फिर उसको यूज किया किसी अच्छे काम में, इसीलिए उसको बोल दिया डिसआर्म्ड प्लाज्मिड। तो हमने बोला इन दोनों को डिसआर्म्ड प्लाज्मिड को किसमें यूज करते हैं? डाइकोट प्लांट में जीन ट्रांसफर करने में यूज करते हैं। इसी तरह रिट्रोवायरस, बेटा रिट्रोवायरस जो थे उसमें भी हम डिसआर्म्ड रिट्रोवायरस मतलब उनकी पैथोजेनिक जीन को बाहर निकाल के फिर उनको यूज करते हैं, किसमें? एनिमल्स में जीन ट्रांसफर करने में। अपने पास दो और दो और आर्टिफिशियली सिंथेसाइज्ड डीएनए, पहला है बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम जिसको बोलते हैं बैक, ये एग्जैक्टली में बैक्टीरिया में जीन ट्रांसफर में हेल्प करता है। दूसरा मेरे पास है यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम जिसको अपन बोलते हैं येक, ये एग्जैक्टली में यीस्ट में जीन ट्रांसफर करने में हेल्प करता है, यीस्ट में जीन ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। बच्चे याद रखना बैक जो है ये 50 केबी से लेके 300 केबी तक के जीन और डीएनए फ्रेगमेंट को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है, जबकि यैक जो था वो 1000 से लेके 2500 केबी तक के 2500 केबी तक के डीएनए फ्रेगमेंट को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है। और ये दोनों के दोनों ऐसे थे जिनको ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में यूज किया गया, क्योंकि ये बड़े साइज के डीएनए फ्रेगमेंट को ट्रांसफर करने में यूज होते हैं। चलूं मैं आगे, आगे देखिए अगला था सर आप हमें बताइए कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में टोटल कितने स्टेप्स हैं। हमने बोला भैया रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है उसमें टोटल मिला के नाइन स्टेप्स हैं। सबसे पहला स्टेप है आइसोलेशन ऑफ डीएनए। जो हमारे डिजायर्ड डीएनए था, डिजायर्ड जीन थी, वो जिस जेनेटिक मटेरियल में प्रेजेंट थी, सबसे पहले उस ऑर्गेनिज्म में से वो जेनेटिक मटेरियल बाहर निकालेंगे, पहला काम। फिर उस जेनेटिक मटेरियल को रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से डाइजेस्ट करेंगे, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ेंगे। फिर उसका एगरोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे ताकि हम हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट या हमारी डिजायर्ड जीन जो थी वो उसमें से अलग कर पाए। उसके बाद एम्प्लीफिकेशन। बेटा अगर हमारे पास जेनेटिक मटेरियल बहुत थोड़ा होता है तो हमें उसकी बहुत सारी कॉपी तैयार करनी पड़ती है, तो इसी को बोलते हैं एम्प्लीफिकेशन ऑफ डीएनए। और ये एम्प्लीफिकेशन ऑफ डीएनए ये अपने पास एक ऑप्शनल।
प्रोसेस है। पीसीआर क्या है बेटा? एक ऑप्शनल प्रोसेस है। अगर डीएनए थोड़ा होगा तो पीसीआर करने की जरूरत है, अगर सफिशिएंट अमाउंट में डीएनए है तो हमें कोई भी पीसीआर करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद क्या था, हमने मान लिया कि डीएनए हमारे पास सफिशिएंट अमाउंट में था। हमने क्या काम किया, हमने अपना डिजायर्ड जीन जो थी वो एग्रोजेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से अलग कर ली। अब उसको वेक्टर के साथ जोड़ा जाता है, इसलिए हमने बोला ligation of desired gene fragment into vector. जब वेक्टर के साथ जोड़ा तो क्या बन गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना लिया। अब, अब उस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हम ट्रांसफर करेंगे किसमें, होस्ट सेल में। एंड रिकॉम्बिनेंट डीएनए को होस्ट सेल में ट्रांसफर करना, उसी को तो बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। इसलिए हमने बोला insertion of rDNA into host cell और ऑर्गेनिज्म, इसी को क्या बोलते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन। अब क्या हुआ, होस्ट सेल एंड ऑर्गेनिज्म ने में हमने इनको ट्रांसफर कर दिया और इन ऑर्गेनिज्म को कल्चर मीडियम ने मीडियम में अपने पास ग्रो कर रहे हैं। अब हुआ क्या कि होस्ट सेल और ऑर्गेनिज्म को, ऑर्गेनिज्म जिसमें हमने जीन, जीन ऑफ इंटरेस्ट को ट्रांसफर किया है, दैट इज ट्रांसफॉर्मेशन किया है। अब वहां पे अपने पास, वहां पे अपने पास जिस कल्चर मीडियम में वो काम किया था वहां पे अपने पास तीन अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म मिलेंगे। एक ऑर्गेनिज्म मिलेगा नॉन ट्रांसफॉर्म्ड ऑर्गेनिज्म, एक मिलेगा ट्रांसफॉर्म्ड नॉन रिकॉम्बिनेंट ऑर्गेनिज्म और एक मिलेगा ट्रांसफॉर्म्ड रिकॉम्बिनेंट ऑर्गेनिज्म। इन तीनों में से हमें सेलेक्ट करना पड़ेगा, वो सेलेक्ट करना पड़ेगा किसका, ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट का। तो अपने पास सातवां स्टेप है कि अपन ने होस्ट में जीन ट्रांसफर कर दी, उसके बाद उस होस्ट का सिलेक्शन करना जिसमें हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट प्रेजेंट है, दैट इज ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट का सिलेक्शन करने का प्रोग्राम होगा। फिर ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट को हम सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके और उन्हें बायोरिएक्टर में लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवाएंगे ताकि डिजायर्ड प्रोडक्ट को लार्ज स्केल पे प्राप्त किया जा सके। अरे हाँ कि ना। और उसके बाद वो जो प्रोडक्ट उनके पास बन जाएगा, उसके बाद वो जाएगा डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में। बोलो हाँ कि ना। तो ये अपने पास टोटल मिला के नाइन स्टेप्स है। मैं वन बाय वन करके बात करता हूं, बड़े ध्यान से देखना। सबसे पहला था आइसोलेशन ऑफ डीएनए। मान लीजिए हम डीएनए के आइसोलेशन में जो काम कर रहे हैं वो हमने एक बैक्टीरियल सेल का डीएनए जो था वो बाहर निकालना है। बड़े ध्यान से देखना, हमने बोला DNA isolation from bacteria cell. हमने उसके लिए क्या किया बेटा, यहां देख रहे हो ये एक टेस्ट ट्यूब थी, इस टेस्ट ट्यूब में मैंने बैक्टीरिया की सेल ली। ब्लू वाली जो है ये है उसकी सेल वॉल, रेड वाली है वो है उसकी सेल मेम्ब्रेन, और ये ब्लैक कलर का जो आपको दिखाई दे रहा है ये बैक्टीरियल सेल का डीएनए है। हमने क्या काम किया, इस बैक्टीरियल सेल से डीएनए को बाहर निकालना था, बाहर निकालना है तो सबसे पहले उसकी सेल वॉल को डिसॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद उसकी सेल मेम्ब्रेन को डिसॉल्व करना पड़ेगा, और सेल वॉल को डिसॉल्व करने के लिए हमने यहां पे अप्लाई कर दिया, वो कर दिया कौन सा, लाइसोजाइम। जो ही लाइसोजाइम हमने डाला, इस लाइसोजाइम ने बैक्टीरिया की सेल वॉल जो थी उस सेल वॉल को तोड़ना शुरू कर दिया। बोलो हाँ कि ना। उसके बाद जब सेल वॉल टूट गई तो अपने पास क्या बची? Cell membrane. और आपको पता है सेल मेम्ब्रेन का मोस्टली पार्ट लिपिड होता है, इसलिए हमने यहां पे एंजाइम अप्लाई कर दिया, वो कर दिया लाइपेज। इस लाइपेज एंजाइम ने इसकी सेल मेम्ब्रेन को डिसॉल्व कर दिया, मतलब सेल वॉल भी टूट गई और सेल मेम्ब्रेन भी टूट गई। अब हमने क्या काम किया, इसका किया सेंट्रीफ्यूगेशन। बेटा सेंट्रीफ्यूगेशन में हमने क्या काम किया, सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में लगभग 3000 से 4000 राउंड पर मिनट की स्पीड से इनको तेजी से घुमाया। जब इनका सेंट्रीफ्यूगेशन किया 3000 से 4000 राउंड पर मिनट के हिसाब से, तो धीरे धीरे ये टूटे हुए फ्रेगमेंट्स सेल वॉल के और सेल मेम्ब्रेन के ये इस टेस्ट ट्यूब में नीचे जाके क्या हो गए, सेडिमेंट हो गए। अरे हाँ कि ना। अब, अब बचा क्या, अब बचा इस सेल के साइटोप्लाज्म वाला पार्ट एंड डीएनए। साइटोप्लाज्म वाला पार्ट जिसमें इसके सेल ऑर्गेनेल्स पड़े हुए थे, खूब सारी प्रोटीन्स अपने पास थी, आरएनए था एंड ये डीएनए था। बोलो हाँ कि ना। अब हमें चैलेंज है कि हमें क्या चाहिए, केवल और केवल डीएनए चाहिए, हमें प्रोटीन एंड आरएनए नहीं चाहिए। तो हमने क्या काम किया, हमने क्या काम किया कि ये जो मेरे पास टेस्ट ट्यूब थी, अब इसमें हमने प्रोटीएज एंजाइम डाला। कौन सा एंजाइम डाला? प्रोटीज। ये प्रोटीज एंजाइम यहां पड़ी हुई सारी की सारी प्रोटीन को क्या कर देगा, तोड़ देगा। सारी की सारी प्रोटीन को क्या कर देगा, तोड़ देगा। प्रोटीन टूट गई। उसके बाद हमने आरएनए एंजाइम डाला, ये आरएनए एंजाइम क्या काम करेगा, यहां पड़े हुए सारे के सारे आरएनए को तोड़ देगा। अरे हाँ कि ना। तो यही काम तो हमने किया। हमने क्या काम किया, यहां पे प्रोटीज डाला, प्रोटीज ने प्रोटीन को तोड़ डाला, आरएनए डाला, उसने आरएनए को तोड़ डाला। कभी भी डीएनए डालना नहीं है, क्योंकि अगर डीएनए डाल दिया तो डीएनए को तोड़ देगा। भाई डीएनए को तोड़ना नहीं है, डीएनए को तो बाहर निकालना है। बोलो हाँ कि ना। तो अब प्रोटीन आरएनए जो थे वो भी सब टूट चुके हैं। अब बचा क्या अपने पास, डीएनए। लेकिन वो डीएनए हमें दिखाई नहीं दे रहा, बिल्कुल ऐसा है, हमें दिखाई नहीं दे रहा। तो हमने क्या काम किया, हमने यहां पे डाला चिल्ड एथेनॉल। हमने यहां पे क्या डाला, हमने इस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया बेटा, वो क्या डाल दिया, चिल्ड एथेनॉल। जो ही हमने चिल्ड एथेनॉल डाला, उस चिल्ड एथेनॉल की वजह से धीरे धीरे डीएनए का क्या हुआ, प्रीसिपिटेशन हुआ। जब प्रीसिपिटेशन हुआ तो यहां पे ये जो डायग्राम है ये बिल्कुल एनसीईआरटी माता का डायग्राम है। अपने पास ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये डायग्राम में जो दिखाई दे रहा है ये अपने पास है प्रीसिपिटेटेड, ये अपने पास जो दिखाई दे रहा है ये एग्जैक्टली में है प्रीसिपिटेटेड डीएनए। ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, प्रीसिपिटेटेड डीएनए। ये डीएनए का प्रेसिपिटेशन हुआ और डीएनए हमें दिखाई देने लग गया। बोलो हाँ कि ना। अब हमने क्या काम किया, हमने एक ब्रश लाइक स्ट्रक्चर ली और उस ब्रश लाइक स्ट्रक्चर को धीरे धीरे ऐसे किया, ऐसे करते हुए कहां तक ले गए, अरे इस डीएनए तक ले गए और इस ब्रश को धीरे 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 करके ऐसे ऐसे घुमाने लग गया। अरे जब ऐसे ऐसे घुमाया, जैसे चाउमीन खाते हो तो फोर्क को ऐसे ऐसे घुमाते हो, तो ये डीएनए धीरे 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 इस ब्रश लाइक स्ट्रक्चर से लिपटने लगा कि नहीं लगा। जब लिपटने लगा तो धीरे धीरे जब डीएनए इस पे लिपटा तो बड़ी सेफली हमने इसको यहां से बाहर निकाल लिया। तो एनसीईआरटी माता ने ये डायग्राम भी बना के दे रखा है और ये डायग्राम भी बना के दे रखा है, और इस डायग्राम में ये दिखाई दे रहा है कि कैसे चिल्ड एथेनॉल डालने के बाद जो प्रेसिपिटेटेड डीएनए था उस प्रेसिपिटेटेड डीएनए को हम बाहर निकालते हैं, उस प्रेसिपिटेटेड डीएनए को बाहर निकालते हैं। तो हमने बोला separation, separation of precipitated DNA, इसी को प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्पूलिंग। अरे भाई एनसीईआरटी माता ने भी ऐसे ही लिख रखा है। एनसीईआरटी माता ने क्या लिख रखा है कि separate out can be removed by spooling. Spooling वाले प्रोसेस के थ्रू ये जो प्रेसिपिटेटेड डीएनए था इसको क्या कर लेते हैं, रिमूव। इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्पूलिंग बोलते हैं। तो जब भी बोले स्पूलिंग क्या था तो आप कहोगे प्रीसिपिटेटेड डीएनए को रिमूव करने को ही क्या बोलते हैं, हटाने को ही क्या बोलते हैं, उसी को बोलते हैं स्पूलिंग। चलो मैं आगे, मतलब हमने डीएनए बाहर निकाले। अब, अब इस डीएनए को छोटे छोटे टुकड़ों में काटना था by the help of restriction endonuclease. यही काम हमने किया। हमने मान लिया ये हमारा सोर्स डीएनए था जो हमने बाहर निकाला था, हमने रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज लिया, that is RE लिया, और उस आरई की हेल्प से इसको छोटे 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 टुकड़ों में काट दिया। अरे हाँ कि ना। अब डीएनए के टुकड़ों में हमें थोड़ी पता है यार कि हमारी डिजायर्ड जीन कौन सी है, हमारी जीन ऑफ इंटरेस्ट कौन सी है, हमें नहीं पता। अब हमारे सामने ये चैलेंज था कि डीएनए के बहुत सारे टुकड़े थे, उन्हें एक लाइन में एक ऑर्डर में अरेंज करें और फिर उसमें से हम हमारी डिजायर्ड जीन को फाइंड आउट करें, सेपरेट करें। बोलो हाँ कि ना। यहां पे हिंट के तौर पे मैंने बताया कि मान लीजिए डीएनए के खूब सारी भीड़ है और इस भीड़ में ये रेड कलर का जो मैंने बनाया ये मान लीजिए डिजायर्ड जीन थी, और इस डिजायर्ड जीन के बारे में हमें आइडिया था कि इस डिजायर्ड जीन का साइज क्या है, ये हमें कुछ आइडिया था। तो अब क्या काम करेंगे, इन बहुत सारे टुकड़ों में से हमें डिजायर्ड जीन को अलग करना है और अलग करने के लिए तो एगरोजेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करना पड़ेगा। हमने वही काम किया। हमने क्या काम किया, ये मेरे पास है एग्रोजेल प्लेट। इस एग्रोजेल प्लेट जो थी इसमें एगरोज भरा हुआ है, एगरोज भरा हुआ है। एगरोज है क्या बेटा? एगरोज एक नेचुरल पॉलीसेकेराइड है जो कि हमें सीवीड से मिलता है। और इस एगरोज जेल जो था, इस एगरोज जेल जो था इसमें बहुत fine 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 pores होते हैं, छिद्र होते हैं। बोलो हाँ कि ना? बहुत फाइन फाइन क्या होते हैं? पोर्स होते हैं, छिद्र होते हैं। ये अपने पास कहां पे प्रेजेंट है? इस प्लेट पे प्रेजेंट है। इस प्लेट का इधर वाला कैथोड, इधर वाला एनोड। हमने देखा कैथोड वाले पार्ट पे क्या बने हुए वेल्स। क्या बने हुए कैथोड वाले पार्ट पे? वेल्स। आपको पता है कैथोड पे कैसा चार्ज? नेगेटिव चार्ज। एनोड पे कैसा charge? Positive charge. Negative charge इधर है, वहां पे क्या बने हुए हैं? वेल्स बने हुए हैं। याद करो डीएनए पे भी कैसा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज है। डीएनए नेचर में कैसा होता है? हाइड्रोफिलिक। तो हमने जो डीएनए के छोटे छोटे टुकड़े किए थे उस डीएनए के सैंपल को कहां लोड कर दिया? उनको लोड कर दिया वेल्स में, जो किधर प्रेजेंट है? कैथोड की तरफ प्रेजेंट है। तो कैथोड पे प्रेजेंट वेल में हमने क्या काम कर दिया? डीएनए का सैंपल लोड कर दिया। अब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया। जो ही इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया तो डीएनए के फ्रेगमेंट जो थे वो एग्रोजेल में प्रेजेंट पोर्स से होते हुए धीरे धीरे positive electrode that is anode की तरफ मूव करने लगेंगे। लेकिन याद रखना दोस्त कि जो डीएनए फ्रेगमेंट मूव कर रहे हैं किधर? From cathode to anode, that is negative वाले इलेक्ट्रोड से पॉजिटिव वाले इलेक्ट्रोड की तरफ मूव कर रहे हैं। तो छोटे डीएनए के फ्रेगमेंट जो थे वो तेजी से मूवमेंट करेंगे, जबकि बड़े साइज के जो थे वो धीरे धीरे होले होले मूवमेंट करेंगे। तो जो सबसे छोटा डीएनए का फ्रेगमेंट होगा वो तो एनोड के होगा सबसे पास, और जो सबसे बड़ा डीएनए का फ्रेगमेंट होगा वो एनोड के होगा सबसे दूर। तो मैं ये कह दूं कि डीएनए के फ्रेगमेंट जो थे वो अरेंज हो गए, वो अरेंज हो गए in the order of size. सबसे छोटे साइज वाला एनोड के सबसे पास, सबसे बड़े साइज वाला एनोड से सबसे दूर। बोलो हाँ कि ना? ऐसे अरेंज हो जाएंगे। लेकिन भाई साहब हमें वो डीएनए फ्रेगमेंट इतने छोटे हैं कि दिखाई नहीं देंगे। अरे जब एक सेल ही नहीं दिखाई देती तो डीएनए के टुकड़े कहां से दिखाई देंगे? अब बड़ा चैलेंज था सर, डीएनए के टुकड़े को देखे कैसे? अगर उन डीएनए के टुकड़ों को हमें देखना है तो हमें अब इनकी एक केमिकल कंपाउंड से, किसी डाई से स्टेनिंग करनी होगी। यस, हमने स्टेनिंग की और हमने ये पूरा का पूरा प्रोसेस करने के बाद यहां पे एक डाई अप्लाई कर दी और उस डाई का नाम है ETBR, that is ethidium bromide नाम की जो डाई थी वो यहां पे अप्लाई कर दी। ईटीबीआर डाल दिया, एथिडियम ब्रोमाइड जो था उससे इनको स्टेन कर दिया। अब एथिडियम ब्रोमाइड से स्टेन करने के बाद भी दिखाई नहीं दे रहे, तो क्या काम किया? तो अब हमने एथिडियम ब्रो, ब्रोमाइड से स्टेन करने के बाद यहां पे यूवी रेज डाली। बेटा जो ही यूवी रेज यहां पे डालेंगे हमें तुरंत के तुरंत इस प्लेट पे ऑरेंज कलर के बैंड्स दिखाई देंगे। तो ध्यान रखना, पूछेगा एथिडियम ब्रोमाइड से स्टेनिंग के बाद विजुअल लाइट रेज डालते हैं, बोल नहीं, यूवी रेज डालते हैं, और यूवी रेज डालने के बाद हमें क्या दिखाई देते हैं? ऑरेंज कलर के बैंड्स दिखाई देने लग गए। ये पूरे पूरे बैंड्स हमें दिखाई देने लगे। अब इन बैंड्स को हमने देखा और हमने पहचाना कि यार हमारा डिजायर्ड जेनेटिक मटेरियल कौन सा है। मान लीजिए हमारा डिजायर्ड जेनेटिक मटेरियल जीन जो थी वो ये थी। हमने क्या काम किया, इस एग्रोजेल प्लेट जो थी यहां से एग्रोज को यहां से कट किया एंड कट करके और हमने इसको बाहर निकाल लिया। कट करके और इसको क्या निकाल लिया बेटा, बाहर निकाल लिया। ये लीजिए एग्रोजेल का टुकड़ा और ये रही इसके अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट।
हाँ कि ना? यार हमने जब इसको कट करके बाहर निकाला तो मेरे पास दो चीजें आई, एग्रोजेल भी आया प्लस डिजायर्ड जीन का टुकड़ा भी आया। मेरे को एग्रोजेल चाहिए क्या? नहीं, मेरे को तो डिजायर्ड जीन का टुकड़ा चाहिए। तो हमने क्या काम किया, हमने ये जो अपने पास टुकड़ा निकाला, ये जो एग्रोजेल निकाला, इसको हल्का सा बॉइल किया, थोड़ा सा गर्म किया। अरे जब थोड़ा सा गर्म किया तो जो एग्रोजेल था वो तो पिघल के बाहर निकल गया और मेरे पास क्या रह गया, एक अकेला डिजायर्ड जीन का टुकड़ा। ये मेरे पास क्या रह गया, डिजायर्ड जीन और डिजायर्ड डीएनए का टुकड़ा रह गया कि नहीं रह गया। तो बड़ा प्यारा सा कंसेप्ट मैं बोलने जा रहा हूं। मैंने बोला कि एग्रोजेल प्लेट से एग्रोजेल को कट करके अलग करना एंड उसमें से, उसमें से डिजायर्ड जीन को सेपरेट करना, इस पूरे के पूरे प्रोसेस को ही अपन बोलते हैं इल्यूशन। तो जब भी बोले what is the meaning of elution, तो आप कहोगे एग्रोजेल प्लेट से एग्रोजेल को कट करके अलग करना प्लस उसमें से डिजायर्ड जीन को सेपरेट करने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं, उसी को बोलते हैं इल्यूशन। बोलो यस कि नो। ये पूरा का पूरा काम हुआ, हमने हमारी डिजायर्ड जीन जो थी वो बाहर निकाल ली। अब कंडीशन था कि मान लीजिए डिजायर्ड जीन का साइज अगर छोटा होगा, अगर हमारे पास डिजायर्ड जीन जो थी वो कम अमाउंट में होगी, तो कम अमाउंट में होगी तो हमें इसकी बहुत सारी कॉपी तैयार करनी पड़ेगी, एम्प्लीफिकेशन तक करना पड़ेगा। लेकिन अगर सफिशिएंट अमाउंट में है तो हमें एम्प्लीफिकेशन करने की जरूरत नहीं है। अब यार पीसीआर टेक्निक बतानी है, बतानी है तो हम ये मान लेते हैं कि ये जो डिजायर्ड डीएनए फ्रेगमेंट था ये बहुत थोड़ा था, बहुत छोटा था, बहुत कम था, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका एम्प्लीफिकेशन। तो हमने क्या किया, इस डिजायर्ड डीएनए फ्रेगमेंट का एम्प्लीफिकेशन किया बाहर, that is in vitro amplification किया, इसकी बहुत सारी कॉपीज तैयार की और उसके लिए हमने काम में लिया पीसीआर। बेटा पीसीआर की फुल फॉर्म है polymerase chain reaction, polymerase chain reaction. Exactly में 1983 में, 1983 में एक साइंटिस्ट था, साइंटिस्ट का नाम था कैरी मुलस। उस कैरी मुलस नाम के साइंटिस्ट ने पीसीआर टेक्निक को डिस्कवर किया था। इस पीसीआर टेक्निक में, पीसीआर टेक्निक में जो डीएनए पॉलीमरेज काम में लिया जाता है उसका नाम है Taq polymerase. Taq polymerase exactly में इस टैक पॉलीमरेज को थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से आइसोलेट किया जाता है, जो कि हॉट स्प्रिंग्स में रहता है, about 90 to 100 degree centigrade temperature पे रहता है। तो इसीलिए हमने कहा कि टैक पॉलीमरेज जो था, इस टैक पॉलीमरेज में भी टेम्परेचर रेजिस्टेंस था, ये हाई टेम्परेचर पे, हाई टेम्परेचर पे इजीली एक्टिव रहता था, इसीलिए हमने इस टेक्निक में क्या काम लिया, टैक पॉलीमरेज को। बोलो हाँ कि ना?
अब सवाल था सर पीसीआर में कितने स्टेप है? बेटा पीसीआर में टोटल मिला के अपने पास तीन स्टेप है। कितने स्टेप है? तीन स्टेप। पीसीआर का सबसे पहला स्टेप को बोलते हैं डीनेचुरेशन। इस डीनेचुरेशन वाले स्टेप में हम क्या काम करते हैं, ये जो अपने पास डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, इस डबल स्टैंडर्ड डीएनए को लगभग 94 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए में कन्वर्ट करते हैं। पहला डीनेचुरेशन जिसमें 94 डिग्री सेंटीग्रेड पे डबल स्टैंडर्ड डीएनए को किसमें कन्वर्ट किया गया, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए में, पहला काम। फिर फिर टेम्परेचर हमने रिड्यूस किया अबाउट 54 डिग्री सेंटीग्रेड पे, दूसरा स्टेप शुरू हुआ जिसको बोलते हैं एनीलिंग। एनीलिंग में क्या होता है, ये जो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए था, इस सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए के साथ डीएनए और आरएनए प्राइमर को ऐड किया जाता है। किसको ऐड किया जाता है? डीएनए और आरएनए प्राइमर को। तो जब भी पूछे what is the meaning of annealing, तो आप कहोगे एनीलिंग प्रोसेस क्या था, एडिंग ऑफ डीएनए और RNA primer to single standard DNA, उसी को क्या बोल दिया, एनीलिंग। कितने टेम्परेचर पे हुआ? 54 डिग्री सेंटीग्रेड पे हुआ। उसके बाद तीसरा जो था वो था एक्सटेंशन, या इसी को बोलते हैं पॉलीमराइजेशन। एग्जैक्टली में ये प्रोसेस अबाउट 72 डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है और यहीं पे DNA polymerase that is Taq polymerase enzyme जो था वो अपनी एक्टिविटी शो करता है और डीएनए का पॉलीमराइजेशन होता है, डीएनए का पॉलीमराइजेशन होता है। तो हमने बोला कि पीसीआर के कितने स्टेप, तीन step, denaturation, annealing and extension. Denaturation में डबल स्टैंडर्ड से सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए बनता है, एनीलिंग में सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए से प्राइमर जोड़ा जाता है, एंड एक्सटेंशन में टैक पॉलीमरेज एंजाइम की एक्टिविटी होती है जिससे क्या होता है, पॉलीमराइजेशन। चले भैया अपना आगे नेक्स्ट देखिए, अगला था सर हमने डीएनए की बहुत सारी कॉपी भी तैयार कर ली। अब अब हमारे पास जो डीएनए था, जो डिजायर्ड जीन थी, उस डिजायर्ड जीन को हमें वेक्टर के साथ जोड़ना है और जोड़ के क्या बनाना है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। ये मेरे पास कोई वेक्टर है, ये मेरे पास कोई वेक्टर है और ये मेरे पास हमने बोला हमारी डिजायर्ड जीन है, ये हमारे पास क्या हमारी डिजायर्ड जीन है। तो हमने क्या बोला कि वेक्टर के पास होनी चाहिए क्लोनिंग साइट और रिकॉग्निशन साइट। तो हमने बोला इसके पास इको आर फर्स्ट की साइट थी और ये भी इको आर फर्स्ट से तो काट के अलग किया गया, तो हमने बोला इसके पास उसकी साइट थी कि नहीं थी, तो हमने इस वेक्टर को इको आर फर्स्ट से काटा और काट के और इस डिजायर्ड जीन को इसके साथ जोड़ दिया by the help of DNA ligase. तो मेरे पास ये जो बना, ये कौन सा बना, ये मेरे पास बना, ये बना recombinant DNA, that is rDNA. तो यही तो कहा था कि डिजायर्ड जीन को वेक्टर के साथ जोड़ के आरडीएनए का क्या किया, फॉर्मेशन किया। अब क्या करेंगे, आरडीएनए तो बन गया, अब इस आरडीएनए को एक होस्ट सेल में डालेंगे ताकि हम इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए और इस डिजायर्ड जीन की खूब सारी कॉपीज क्या कर सके बेटा, तैयार कर सके। तो इसी काम के लिए हमने क्या काम किया, इसको ट्रांसफर करना है होस्ट सेल में। होस्ट सेल में ट्रांसफर करने को ही बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। अब होस्ट सेल में डिजायर्ड जीन और रिकॉम्बिनेंट जो अपने पास डीएनए था उसको करना है ट्रांसफर। होस्ट सेल में डिजायर्ड जीन को ट्रांसफर करना था, उसके दो तरीके हैं। एक तो था वेक्टर से जोड़ के, जो वेक्टर से जोड़ के होता है उसे बोलते हैं इनडायरेक्ट मेथड। उसे क्या बोलते हैं? Indirect method, gene transfer by using vector. एक डायरेक्ट मेथड जो को बिना वेक्टर के जोड़े सीधे ही डिजायर्ड जीन को कहां डाल दिया जाता है? होस्ट सेल में डाल दिया जाता है। पहले अपन बात करते हैं, वो बात करते हैं इनडायरेक्ट मेथड में। बेटा इनडायरेक्ट मेथड में हमारी एनसीईआरटी माता ने जो बात करी है वो सबसे पहले बात करी है gene transfer, gene transfer in bacteria. बेटा बैक्टीरिया में जीन ट्रांसफर को दिखाया है by the help of vector, that is plasmid की हेल्प से, और उसमें जो एक्सप्लेन दिया गया वो दिया गया हीट शॉक ट्रीटमेंट के बारे में, पहली बात। दूसरा बेटा अपन प्लांट में भी जीन ट्रांसफर करते हैं, वो करते हैं डिसआर्म्ड प्लाज्मिड की हेल्प से, डिसआर्म्ड टीआई और आरआई प्लाज्मिड की हेल्प से जीन ट्रांसफर करते हैं किसमें? प्लांट में। इसके बारे में भी एनसीईआरटी ने जिक्र किया है। बेटा एनिमल्स में भी हम जीन ट्रांसफर करते हैं बाय यूजिंग डिसआर्म्ड रिट्रोवायरस, उसकी हेल्प से कर सकते हैं। लेकिन एनसीईआरटी ने जिक्र तो डिसआर्म्ड का किया है, लेकिन डिटेल में बात केवल किसके बारे में बात की है? हीट शॉक ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में बात करी है। चले अब था कि सर बिना वेक्टर के जीन ट्रांसफर करना हो, बिना वेक्टर के जीन ट्रांसफर करना हो तो उसे बोलते हैं डायरेक्ट जीन ट्रांसफर, जिनमें सबसे पहला आता है माइक्रो इंजेक्शन। बेटा माइक्रो इंजेक्शन में क्या होता है, एक बहुत फाइन सा इंजेक्शन होता है, उसमें डिजायर्ड जीन को भर लिया और एनिमल की सेल में निडल के द्वारा धीरे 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 उस जीन को एनिमल की सेल में इंजेक्ट कर दिया। अरे हाँ कि ना? तो हमने बोला जब एक बहुत फाइन निडल और इंजेक्शन की हेल्प से जीन को सीधा एनिमल की सेल में डाल दिया जाता है तो उसी को बोलते हैं माइक्रो इंजेक्शन टेक्नोलॉजी। ध्यान रखना मैंने वर्ड यूज किया एनिमल सेल, क्योंकि ये माइक्रो इंजेक्शन मेथड है, ये बेस्ट मेथड है किसके लिए? एनिमल सेल में जीन ट्रांसफर करेंगे। लेकिन अगर प्लांट सेल में जीन ट्रांसफर करना है तो उसके लिए बेस्ट मेथड आता है particle gun method, biolistic method, या उसी को बोलते हैं, वो बोलते हैं gene gun method. Gene gun method में क्या किया जाता है कि इसमें डिजायर्ड जीन जो थी, उस डिजायर्ड जीन जो थी उसको, उसके, उसको रैप कर लिया जाता है ओवर टंगस्टन और gold particles, gold particle and tungsten particle के ऊपर किसकी रैपिंग कर ली? अपने पास डिजायर्ड जीन की रैपिंग कर ली। अब सामने प्लांट की सेल रहेगी और जैसे बंदूक से गोली निकलती है ऐसे ही जीन गन की हेल्प से वो जो मेरे पास पार्टिकल्स थे उन्हें बॉम्बार्ड किया जाएगा, उन्हें दागा जाएगा किसके ऊपर? सेल्स के ऊपर। और जैसे गोली शरीर में घुस जाती है ऐसे ही जब वो टंगस्टन और मैं कहूं गोल्ड पार्टिकल सेल के अंदर घुसेंगे तो उनके साथ साथ ही क्या, क्या चली जाएगी? डिजायर्ड जीन भी चली जाएगी। ये मेथड बेस्ट है किसके लिए?
प्लांट सेल के लिए। एनसीईआरटी ने केवल दो ही मेथड के बारे में बात कर रखी है, इसलिए मैंने दो को ही चुना है। पहला माइक्रो इंजेक्शन बेस्ट मेथड था किसके लिए? एनिमल के लिए। दूसरा पार्टिकल गन या बायोलिस्टिक मेथड या जीन गन मेथड, वो बेस्ट था प्लांट सेल के लिए। पार्टिकल में जो पार्टिकल्स काम में लिया जाते हैं वो लिया जाते हैं टंगस्टन एंड गोल्ड पार्टिकल्स। चलो मैं आगे। अब यहां पे बहुत डिटेल में एनसीईआरटी ने बात की, वो किसके बारे में बात की? Gene transfer in bacteria, that is heat shock treatment के बारे में। बड़े ध्यान से देखिए, मैं भी इसके बारे में बात करता हूं। हमने बोला हम बात कर रहे हैं आपके सामने जीन ट्रांसफर इन बैक्टीरिया। मान लीजिए बेटा ये मेरे पास कोई टेस्ट ट्यूब है, ये मेरे पास कोई बैक्टीरियल सेल है, दैट इज होस्ट सेल है। मुझे इस होस्ट सेल में इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को ट्रांसफर करना है, किसकी? By the help of vector. Green वाला हुआ वेक्टर, रेड वाली हुई डिजायर्ड जीन, और ये मेरे पास हुआ आरडीएनए। आरडीएनए। अब आपको पता है कि ये जो मेरे पास डीएनए है, आपको पता है कि मेरे पास ये जो डीएनए है, ये ये जो मेरे पास डीएनए है, आपको पता है कि डीएनए पे नेगेटिव चार्ज होता है एंड डीएनए नेचर में कैसा होता है? हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक। लेकिन किसी भी सेल की सेल मेम्ब्रेन नेचर में होती है हाइड्रोफोबिक। नेचर में कैसी होती है? हाइड्रोफोबिक। तो हुआ ये कि ये जो बैक्टीरिया था ये सीधा का सीधा इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंटेक नहीं कर सकता। तो हमने क्या काम किया, हमें ये डीएनए इस सेल के अंदर डालना था, इसलिए हमने क्या काम किया, इस टेस्ट ट्यूब में बाईवेलेंट डाइवेलेंट आयंस डाल दिए, लाइक कैल्शियम आयंस डाल दिए। ये लीजिए जी, हमने यहां से कैल्शियम आयन लिए और उन कैल्शियम प्लस टू आयंस को इस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया। अरे हाँ कि ना, सवाल था सर ये कैल्शियम आयन क्या काम करेंगे? बेटा ये कैल्शियम आयन यहां पे डाले, ये कैल्शियम आयन क्या काम करेंगे? ये कैल्शियम आयन का एक पोर्शन तो जुड़ गया जी डीएनए से, एक पोर्शन जुड़ गया इस होस्ट सेल से। अरे हाँ कि ना, तो अब कैल्शियम आयन क्या काम करेंगे? जब कैल्शियम आयन नहीं थे तो ये जो मेरे पास सेल थी ये इस आरडीएनए को इंटेक करने के लिए एग्री नहीं थी, तो कैल्शियम आयन क्या काम करते हैं? तो एनसीईआरटी ने क्लियर लिख रखा है कि कैल्शियम आयन इस होस्ट सेल को आरडीएनए की इंटेकिंग के लिए कॉम्पिटेंट बनाने का काम करते हैं, उसको कॉम्पिटेंट बनाने का काम करते हैं। मतलब इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को ग्रहण करने की एबिलिटी सेल की जो थी वो क्या हो जाएगी? इंक्रीज। किसकी हेल्प से? कैल्शियम आयंस की हेल्प से। और ये कैल्शियम आयन ही थे जो इस आरडीएनए को होस्ट सेल की सरफेस से चिपकाने का काम कर रहे थे। इतना काम किसने कर दिया? कैल्शियम ने कर दिया। अब आगे की कहानी शुरू होगी। क्या होगा भैया? देखो, कैल्शियम ने सेल से चिपका दिया और अब उस पूरी की पूरी टेस्ट ट्यूब को हमने आइस में रख दिया जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे। आइस पे बहुत देर तक रखा रखा, फिर उसके बाद हमने अचानक से सडनली आइस से निकाला और इसको ट्रांसफर कर दिया 42 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे वाटर के अंदर। वाटर जिसका टेम्परेचर कितना था? 42 डिग्री। अचानक से आइस से निकाल के इसमें ट्रांसफर कर दिया और इसमें हमने रखा दो से तीन मिनट। क्या रखा? दो से तीन मिनट। हमने क्या देखा, इस ठंड से जब अचानक से हमने इसको यहाँ पे ट्रांसफर किया तो अपने पास इस सेल की सेल मेम्ब्रेन में टेम्परेरी पोर्स का हुआ फॉर्मेशन। आप देखिए ये यहाँ पे बन गया टेम्परेरी पोर, टेम्परेरी पोर का फॉर्मेशन हुआ और ये जो जेनेटिक मटेरियल था ये जेनेटिक मटेरियल कहां गया? सेल के अंदर। फिर हमने इस सेल को यहाँ से, यहाँ से तुरंत के तुरंत निकाला और निकाल के दोबारा से कहां ट्रांसफर कर दिया? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे कर दिया। बोलो हाँ कि ना? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे किया। ये जो मेरे पास रिकॉम्बिनेंट डीएनए था ये सेल के अंदर गया और धीरे धीरे ये होल्स जो थे ये क्या हो गए, दोबारा से क्लोज हो गया। क्या हो गया? क्लोज हो गया। और इस तरह से हमने बोला कि हमने ठंडे से गर्म में, गर्म से ठंडे में ट्रांसफर करके अपने पास डिजायर्ड जीन को वेक्टर की हेल्प से होस्ट सेल में एंटर करवा दिया। इसी को बोलते हैं हीट शॉक ट्रीटमेंट। चले जी अपना आगे थोड़ा सा आगे मूव करते हैं, प्लीज देखिएगा। नेक्स्ट अगला था सर हीट शॉक ट्रीटमेंट दे दिया, होस्ट सेल में डिजायर्ड जीन चली गई, लेकिन आपने बोला था कि अब डिजायर्ड जीन जो थी वो होस्ट में पहुँच गई, लेकिन हमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलेंगे वो तो तीन टाइप के मिलेंगे। कितने टाइप के मिलेंगे? तीन टाइप के मिलेंगे। कौन कौन से मिलेंगे? एक मिलेगा नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, एक मिलेगा ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट और एक मिलेगा ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट। हमारे काम का कौन सा? यस बोलो कौन सा? ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट हमारे काम का है, क्योंकि उसी ऑर्गेनिज्म में जीन ऑफ इंटरेस्ट और हमारी डिजायर्ड जीन है। बोलो हाँ कि ना? अब बड़े ध्यान से सुनिएगा। हमने बोला हमारे पास तीन तरह के ऑर्गेनिज्म थे। एक था मेरे पास नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, दूसरा था ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट एंड तीसरा था ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट। बड़े ध्यान से देखना। अब हमें डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म का सिलेक्शन करना है। मान लीजिए मेरे पास कि जो मैंने जीन ऑफ इंटरेस्ट डाली वो मान लीजिए P B R three two two में डाली और उस जगह पे डाली जहाँ पे, जहाँ पे एम, जहाँ पर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन थी। अरे हाँ कि ना, हमने बोला प्लाज्मिड में टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन कौन सी है? नीले वाली। पीले वाली किसकी है? एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस की जीन है। अरे मैंने टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन की जगह क्या डाल दिया? जीन ऑफ इंटरेस्ट डाल दिया। ये देखिए ये जीन ऑफ इंटरेस्ट कहां डाल दिया? टेट्रासाइक्लिन की, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन की जगह डाल दिया। तो मेरे को बताओ जब टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस की जीन की जगह डिजायर्ड जीन डाल दी तो क्या टेट्रासाइक्लिन की जीन अब काम करेगी? काम नहीं करेगी, काम नहीं करेगी। मतलब टेट्रासाइक्लिन की जीन का क्या हो गया? Insertional inactivation of tetracycline gene हो गया। बोला हाँ कि ना? मतलब यहां तीन टाइप के बैक्टीरिया मुझे मिले, एक तो वो जो टेट्रासाइक्लिन एंड एम्पीसिलिन दोनों में से किसी भी एंटीबायोटिक का सामना नहीं कर सकता, तुरंत के तुरंत मरेगा, वो था मेरे पास नॉन ट्रांसफॉर्मेंट।
एक वो जो चाहे टेट्रासाइक्लिन आ जाए चाहे एम्पीसिलिन आ जाए, दोनों में से कोई एंटीबायोटिक उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, दोनों में ही जिंदा रहेगा। वो मेरे पास था कौन सा? ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट। तीसरा वो था जिसको अगर एम्पीसिलिन के मीडियम में डाला जाएगा तो एम्पीसिलिन की जीन तो नॉर्मल है, वो जिंदा रहेगा, लेकिन अगर टेट्रासाइक्लिन में डाल दिया तो वो मर जाएगा, क्योंकि टेट्रासाइक्लिन जीन का क्या हो चुका है? इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। अब इन तीन पैरामीटर के बेसिस पे हमें अपने काम के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को सेलेक्ट करना है। बड़े ध्यान से देखिए, हमने बोला इस कल्चर मीडियम में जिसमें कोई एंटीबायोटिक नहीं है, अपने पास तीन तरह के बैक्टीरिया की कॉलोनी मिली। एक कॉलोनी तो वो थी जिसमें पहले वाले थे, दैट इज नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। एक कॉलोनी वो थी जिसमें दूसरे वाले थे, that is transformant non recombinant. एक कॉलोनी वो थी जिसमें तीसरे वाले थे, दैट इज ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट। अब हमने क्या काम किया, ये तीनों की तीनों कॉलोनी थी, हमें यह पता करना था कि हमारे वाले ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट कौन से हैं। तो हमने क्या काम किया, सबसे पहले इस प्लेट की रिप्लिका बनाई, और रिप्लिका किससे बनाई? Antibiotic, that is ampicillin antibiotic culture medium पे रिप्लिका बनाई। जब एम्पीसिलिन वाले मीडियम में आया तो एम्पीसिलिन वाले मीडियम में कौन मर जाएगा? एम्पीसिलिन वाले मीडियम में तो केवल और केवल पहले वाला मर जाएगा। मतलब ये हमने बोला सबसे ऊपर वाला मर गया, सबसे ऊपर वाला मर गया। तो हमें ये तो पता चला कि जो दो बचे वो दो या तो ये बचा या ये बचा, यही तो बचा। अरे हाँ कि ना? तो जब भी पूछे दोनों में सिमिलरिटी क्या थी, अरे ये भी ट्रांसफॉर्मेंट था, ये भी ट्रांसफॉर्मेंट था, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट तो भगवान को प्यारा हो गया। तो जब भी बोले कि बताओ बताओ एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम जो था वो क्या काम कर रहा था, किसका सिलेक्शन कर रहा था, तो ध्यान रखना जब टेट्रासाइक्लिन जीन वाली जगह पे डिजायर्ड जीन को डाला जाता है उस टाइम पे अगर देखें तो एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम जो है वो किसका सिलेक्शन कर रहा है, आप कहोगे ट्रांसफॉर्मेंट सेल का सिलेक्शन कर रहा है। वो पूछेगा कि अगर हमें ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट का सिलेक्शन करना है तो क्या करेगा? हमने कहा हम एक और रिप्लिका बनाएंगे। हम क्या करेंगे, एक और रिप्लिका बनाएंगे। हमने एक और रिप्लिका बनाई, वो बनाई कौन से पे, टेट्रासाइक्लिन पे। और हमें पता था टेट्रासाइक्लिन पे हमारा वाला जिंदा नहीं रहेगा। जो ही टेट्रासाइक्लिन मीडियम पे ले गए तो टेट्रासाइक्लिन पे ये ऊपर वाला भी मर गया, ऊपर वाला जो यहां पे भी मर गया था, दैट इज नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, यहां पे भी मर गया, सेम जगह पे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। नीचे वाले दोनों जिंदा थे, नीचे वाले में जो मर गया, जो मर गया वो मर गया, वो कैसा होगा, वो होगा ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट। हमने बोला ये मेरे पास था ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट। तो हमने बोला जब भी पूछेगा कि टेट्रासाइक्लिन वाली रेजिस्टेंस वाली जीन की जगह अगर डिजायर्ड जीन को डालूं तो बताओ एम्पीसिलिन एंटीबायोटिक किसके सिलेक्शन में हेल्प करेगी, याद करना ट्रांसफॉर्मेंट के सिलेक्शन में हेल्प करेगी। टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक किसके सिलेक्शन में हेल्प करेगी, आप बोलना कि वो रिकॉम्बिनेंट ट्रांसफॉर्मेंट के सिलेक्शन में हेल्प करेगी, that is desired micro organism के सिलेक्शन में हेल्प करेगी। लेकिन यार जब हम दो एंटीबायोटिक को यूज करते हैं, एज ए सेलेक्टेबल मार्कर, तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है और हमसे गलती होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो इसलिए साइंटिस्ट लोगों ने थोड़ा एडवांस काम किया। वो बोले क्यों ना हम ऐसा करें कि हम एक तो ले लें एंटीबायोटिक, एक तो क्या ले लें एंटीबायोटिक, और एक ले लें लैक जेड जीन, इन दोनों को लेके फिर स्टडी करें। मतलब इस बार प्लाज्मिड ऐसा लिया जिसमें एक तो थी लैक जेड जीन एंड एक थी मान लीजिए ampicillin resistance gene, that is antibiotic. ये दो ले लिए, दोनों एंटीबायोटिक की बजाय सेलेक्टेबल मार्कर तो दो लिए, लेकिन एक तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की जीन ली, एक लिया लैक जेड जीन। बोलो हाँ कि ना? अब दोबारा से देखो, तीन टाइप के ऑर्गेनिज्म आ गए। अरे हाँ कि ना? पहला नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट वो था जिसमें ना तो एम्पीसिलिन के लिए रेजिस्टेंस है ना लैक जेड जीन है, दोनों ही नहीं है। दूसरे वाला था ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट, ये वो था जिसमें कोई भी, कोई भी अपने पास एक्सटर्नल जीन और मैं कहूं कोई भी डिजायर्ड जीन प्रेजेंट नहीं है, तो उसमें एम्पीसिलिन के लिए रेजिस्टेंस भी था एंड लैक जेड जीन जो थी वो भी नॉर्मल थी। तीसरा वो था जिसमें लैक जेड जीन की जगह पे, लैक जेड जीन की जगह पे हमने डिजायर्ड जीन डाल दी। अरे जब लैक जेड जीन को बीच से काटा और उसकी जगह डिजायर्ड जीन डाल दी तो लैक जेड जीन अपना काम करेगी क्या? नहीं, अपना काम नहीं करेगी। लेकिन सर लैक जेड जीन का काम क्या था? अरे लैक जेड जीन वो जीन थी जो एक एंजाइम बना रही थी जिसका नाम था बीटा गैलेक्टोसाइडेज। लैक जेड जीन कौन सा एंजाइम बना रही थी? Beta galactosidase. जब लैक जेड जीन वाली जगह पे हमने डिजायर्ड जीन डाल दी, इंसर्ट कर दी, तो लैक जेड जीन का हो गया इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। तो पूछेगा यहां पे किसका इंसर्शनल इनएक्टिवेशन करवाया हमने? लैक जेड जीन का। अरे जब लैक जेड जीन का इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया तो अब क्या होगा? अब बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम ये वाले ऑर्गेनिज्म नहीं बनाएंगे क्योंकि लैक जेड जीन क्या हो चुकी है? इनएक्टिव। लेकिन एम्पीसिलिन वाली जीन में कोई दिक्कत नहीं है, एम्पीसिलिन वाली जीन नॉर्मल थी तो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस वाली जीन नॉर्मल थी, तो वो जीन वो प्रोटीन बनाएगी जो कि एम्पीसिलिन एंटीबायोटिक्स वाले एनवायरनमेंट में इनको जिंदा रख सके। बोलो हाँ कि ना? अब सवाल था सिलेक्शन कैसा होगा। बेटा ये तीनों के तीनों टाइप के ऑर्गेनिज्म थे, हमने इनको ट्रांसफर कर दिया ऐसे कल्चर मीडियम में जिनमें एम्पीसिलिन एंटीबायोटिक है एंड उसमें एक व्हाइट कलर का कंपाउंड है, व्हाइट कलर का कंपाउंड है जिसको बोलते हैं एक्सगैल, जो कि एक क्रोमोजेनिक सबस्टेंस है। कौन सा सबस्टेंस है? Chromogenic substance. ध्यान रखना, एक्सगैल जो कि क्रोमोजेनिक सबस्टेंस है उसकी खास बात थी कि जब भी बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम आएगा वो उस व्हाइट कलर के कंपाउंड को ब्लू कलर में चेंज कर देगा। किसमें चेंज कर देगा? ब्लू कलर में। मतलब बीटा गैलेक्टोसाइडेज आया तो ब्लू कलर दिखाई देगा। अब बड़े ध्यान से देखना, हमने बोला ये एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम है और एक्स गैल के अंदर हमने तीनों के तीनों तरह के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को भेज दिया, दैट इज नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को भी, ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट को भी एंड ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट को भी। अब हमें सेलेक्ट तो इसको करना है, दैट इज ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट को सेलेक्ट करना है। हमने क्या काम किया, हमने क्या देखा कि एम्पीसिलिन मीडियम में जब रखा तो एम्पीसिलिन मीडियम में ये बिल्कुल भी जिंदा नहीं रह सकता, तो सबसे ऊपर वाले ऑर्गेनिज्म थे वो थोड़ी देर बाद मरने लग गए। अरे जो मर गए हमने कह दिया वो अपने पास कौन से थे, हमने बोल दिया वो मेरे पास थे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। अब जो जिंदा है उनका क्या होगा, तो ही कॉलोनी जिंदा बची। हमने देखा थोड़ी देर तक हम देखते रहे देखते रहे, थोड़ी देर बाद हमने क्या देखे कि जो जिंदा कॉलोनी बची उसमें से एक जगह पे नीला रंग दिखाई देने लगा, जबकि दूसरा पार्ट क्या था, एकदम व्हाइट था। हमने कहा जहां पे नीला रंग है वहां पे तो पक्का बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम बन रहा होगा, क्योंकि बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम ही था जो कि इस क्रोमोजेनिक सबस्टेंस के, इस व्हाइट कलर के सबस्टेंस को ब्लू, ब्लू कलर में बदल सकता था, इसको तोड़ के इसे रिएक्शन करके ब्लू कलर दे सकता था। जहां पे बीटा गैलेक्टोसाइडेज नहीं होगा वहां व्हाइट का व्हाइट ही कलर रहेगा, ब्लू कलर दिखाई नहीं देगा। अरे तो इस जगह हमें ब्लू कलर दिखाई दिया, ब्लू कलर दिखाई दिया तो इसका मतलब कि यहां पे लैक जेड जीन जो है वो काम कर रही है, और लैक जेड जीन काम कर रही है, इसका मतलब बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम जो है वो बन रहा है। और लैक जेड जीन तो इसमें काम करती थी जो कैसा था, ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो जब भी पूछे कि बताओ ब्लू कलर जिसने दिया वो किसने दिया, उसने दिया जिसमें लैक जेड जीन काम कर रही थी। वो किसमें कर रही थी, ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट ने। वो पूछेगा ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट जिनमें लैक जेड जीन का इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो गया था वो कैसा कलर देंगे? अरे भाई जो व्हाइट कलर दिया वो वो दिया जिसमें लैक जेड जीन काम नहीं कर रही थी। तो व्हाइट कलर वाली कॉलोनी रहेगी वो तो रिकॉम्बिनेंट वाली रहेगी जिसमें हमारी डिजायर्ड जीन है, और ब्लू कलर वाली कॉलोनी रहेगी वो वो रहेगी जो कि जो कि ट्रांसफॉर्मेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट है, मतलब इनके पास हमारी डिजायर्ड जीन नहीं है। तो हमारे काम का तो ये कॉलोनी हुआ, हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हमने इन ऑर्गेनिज्म को सेलेक्ट कर लिया कि भैया ये काम के हैं, बाकी बेकार के हैं। फिर इन ऑर्गेनिज्म को हमें लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवाना था। अरे लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवाना था तो हमें इनके लिए एक न्यूट्रिएंट रिच कल्चर मीडियम देखना पड़ेगा, जिस कल्चर मीडियम में इन ऑर्गेनिज्म की रिक्वायरमेंट के हिसाब से सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो। इनके लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर देखना पड़ेगा, इनके लिए ऑप्टिमम पीएच देखना पड़ेगा। ये सारी की सारी चीज हमने नोटिस करी लैब में, और उसके बाद हमने इन सारे के सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ट्रांसफर कर दिया किसमें, बायोरिएक्टर में। एग्जैक्टली में बायोरिएक्टर जो है वो लगभग 500 से 1000 लीटर के स्टेनलेस स्टील के बने हुए बहुत बड़े से टैंक थे, उन टैंक में हमने उनके लिए जो भी उपयुक्त कल्चर मीडियम था वो रख लिया। वहां पे हमने उनका प्रेशर मॉनिटर किया, उस मीडियम की पीएच मॉनिटर करी, उस मीडियम का टेम्परेचर मॉनिटर किया एंड वहां पे जो डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म थे उनको डाल दिया। जब डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म को बायोरिएक्टर में डाल दिया, वो लगातार बहुत तेजी से ग्रोथ करते रहे, ग्रोथ करते रहे और लगातार डिजायर्ड प्रोडक्ट बनाते रहे, डिजायर्ड प्रोडक्ट बनाते रहे। मान लीजिए हमने जो जीन डाली थी वो ह्यूमन इंसुलिन की डाली थी, तो लगातार माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रोथ करते रहे, वो खूब सारी जीन की नई कॉपी बनती रही, खूब सारा मान लीजिए अपने पास इंसुलिन बनता रहा। जब खूब सारा इंसुलिन बन गया और हमें लगा कि कल्चर मीडियम जो था उसके मोस्टली पदार्थ जो थे वो यूज हो चुके हैं, मतलब अब उसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी आने वाली है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म मर जाएंगे, तो हमने क्या काम किया, इस बायोरिएक्टर से इस पूरे के पूरे मीडियम को कलेक्ट कर लिया। जब कलेक्ट कर लिया और छाना, छान के हमने क्या रखा, हमने रखा उनमें जीएमओ को। किसमें रखा? जीएमओ को। अरे वो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म थे, उनके अंदर ही या उनके पास ही तो क्या था, प्रोडक्ट था। हमने यहां पे कल्चर मीडियम को तो बहा दिया और जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म्स थे जिनके अंदर मेरा प्रोडक्ट था उसको अपने पास इकट्ठा कर लिया। अब ये जो मेरे पास था, इसमें मेरे पास है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म प्लस मैं कहूं प्रोडक्ट, वो सारी सारी चीज यहां है कि नहीं है। अब मुझे यहां से इन ऑर्गेनिज्म में से, इन ऑर्गेनिज्म में से बाहर निकालना है, वो बाहर निकालना है desired, desired product that is human का इंसुलिन जो था मान लीजिए, वो बाहर निकालना है। तो इनमें से इंसुलिन को बाहर निकाला, that is separation of product किया, उस प्रोडक्ट को सेपरेट किया, उसके बाद मुझे उसका क्या करना है, प्यूरिफिकेशन। फिर मैंने उसका क्या किया, प्यूरिफिकेशन किया। प्यूरिफिकेशन के बाद मुझे उसमें प्रिजर्वेटिव मिलाना है ताकि मैं लंबे टाइम तक यूज कर पाऊं। फिर मैंने उसमें उपयुक्त प्रिजर्वेटिव मिला दिया। तो अब ध्यान देखना कि प्रोडक्ट के बायोसिंथेसिस के बाद प्रोडक्ट का सेपरेशन करना, उसका प्यूरिफिकेशन करना और उसमें उपयुक्त प्रिजर्वेटिव मिलाना, ये तीनों के तीनों जो आते हैं वो आते हैं डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में। तीनों के तीनों किसमें आते हैं? डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में। उसके बाद हमने उनका क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट किया, फिर उसके बाद उनकी पैकेजिंग की और पैकेजिंग के बाद मार्केट में उनको बेचने के लिए भेज दिया, that is marketing करी प्रोडक्ट की, उनको मार्केट में बेच दिया। चले, तो जब भी पूछे एनसीईआरटी के हिसाब से कि डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग में क्या आता है, तो आप कहोगे आफ्टर बायोसिंथेसिस ऑफ प्रोडक्ट हमें क्या करना पड़ता है, separation of product, purification of product and उसमें क्या मिलाया जाता है, मिलाया जाता है सूटेबल, सूटेबल प्रिजर्वेटिव को मिलाया जाता है। इन तीनों को मिला के बोलते हैं डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग। बोलो यस कि नो। अब अपन बात करते हैं आगे। अब हमने बोला कि हमें अगर अपना desired project product large scale पे चाहिए था तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवानी थी और उसके लिए हमने काम लिया था बायो रिएक्टर। बायो रिएक्टर हमने बोला 500 से 1000 लीटर के स्टेनलेस स्टील के बने हुए टैंक थे जिनमें, जिनमें उपयुक्त, उपयुक्त that is optimum temperature, optimum pH पे न्यूट्रिएंट्स रिच कल्चर मीडियम में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को लार्ज स्केल पे ग्रोथ करवाया जाता है ताकि लार्ज स्केल पे प्रोडक्ट प्रोड्यूस किए जा सके। अब सवाल था ये बायोरिएक्टर क्या थे? बेटा बायोरिएक्टर जो थे वो अपने पास स्टेनलेस स्टील के बने हुए टैंक थे और वो दो टाइप के थे। पहला था simple stirred tank bioreactor, simple stirred tank bioreactor and दूसरा था स्पार्ज्ड स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर। अब सबसे फेमस सवाल यही पूछेगा, बताओ most common type of bioreactor कौन सा? तो ध्यान रखना सिंपल स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर है वो ही most common type of bioreactor है, जबकि दूसरा स्पार्ज्ड स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर, इसमें क्या किया जाता है, ये जो अपने पास बाहर से स्टीराइल एयर जो थी उसको स्पार्जर के थ्रू, स्पार्जर के थ्रू कल्चर मीडियम में फेंका जाता है, जिससे एयर के बुलबुले लगातार नीचे से ऊपर की तरफ जाते रहते हैं। और ये एयर के बबल जो है, ये एयर के बबल जो है, ये क्या काम करते हैं? ये एयर के बबल जो है ये क्या काम करते हैं? तो ये लिख रखा है कि bubbles dramatically increase the oxygen transfer area. Air जब बबल की फॉर्म में जा रही है तो कल्चर मीडियम के ज्यादा बड़े एरिया में ऑक्सीजन की सप्लाई हो पा रही है। और दूसरा, जब एयर बाहर निकल रही है तो आप देखिए इसकी पूरी की पूरी सरफेस ऊंची नीची ऊंची नीची होगी कि नहीं होगी? ये तो बिल्कुल ऐसी होगी जैसे इंटेस्टाइन में विलाई। तो हमने बोला इन एयर जब ऊपर गई तो इन्होंने क्या काम किया, इस एयर ने सरफेस एरिया भी क्या कर दिया, इंक्रीज करने का काम किया। तो ये जो एयर बबल्स के थ्रू, एयर बबल्स के थ्रू ऑक्सीजन ट्रांसफर एरिया को बढ़ाना, यह काम किसमें हुआ? स्पार्ज्ड स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर में हुआ। और ये जब स्पार्ज्ड स्टीयर्ड टैंक बायोरिएक्टर में हमने एयर को स्पार्ज किया तभी तो सरफेस एरिया क्या हुआ, सरफेस एरिया हुआ बेटा इंक्रीज। एनसीईआरटी माता ने केवल इतनी सी ही बात कर रखी है, मैंने एनसीईआरटी की लगभग सभी कंसेप्ट को इसमें शामिल करने की कोशिश करी है। ठीक है, तो दिल लगा के पढ़ना है, एनसीईआरटी को जान लगा के पढ़ना है, फिर जो कुछ होगा वो बहुत अच्छा ही होगा। मिलेंगे हम अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी खुश रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद। Thank you, thank you very much.